हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश भी आप बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज से हम लोग शुरू करेंगे जो क्लास टेंथ का मैथ का चैप्टर नंबर थ्री यानी दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म जो चैप्टर है इसे। इससे पहले हमने जो आप लोग के दो चैप्टर हैं वास्तविक संख्याएं और बहुपद, दोनों को पढ़ लिया है अच्छे से। उसके एक एक सवाल को मैंने लगाया था, साथ में एग्जाम्पल्स के जितने भी क्वेश्चन थे उन प्रश्नावलियों में उनको भी मैंने सॉल्व किया था। तो अब अभी अभी तक उन लेक्चर्स को, उन वीडियोज को आप नहीं देखे और देखना चाहते हो तो चैनल पे चले जाना, प्लेलिस्ट में चले जाने चले जाना मैथ वाली, उसमें सारी वीडियोज आपको मिल जाएंगे पीछे के दो चैप्टर के, यानी वास्तविक संख्याएं और बहुपद के। चूंकि आप जानते हो कि आपके एग्जाम में 2023 बोर्ड एग्जाम से यूपी बोर्ड में भी इंक्लूड कर दिया गया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो इसलिए मैंने दोनों चैप्टर्स के भर भर कर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराया हुआ है जो 2023 में आए थे आपके उन दोनों चैप्टर से ऑब्जेक्टिव। उसके अलावा 2023 के अलावा जितने भी पीछे के बोर्ड एग्जाम में आ चुके हैं सारे आ, सारे क्वेश्चन को मैंने लेकर कराया हुआ है। तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी साथ साथ करते रहो, साथ में आप लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव भी क्लियर होते जाएगा चैप्टर वाइज। चलो इस वीडियो से हम लोग शुरू करते हैं आप लोग का ये जो चैप्टर नंबर थ्री है, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। थोड़ा लंबा चैप्टर है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, काफी मजेदार चैप्टर है। इस चैप्टर का सबसे ज्यादा यूज आप लोग टेंथ क्लास के अलावा आगे अगर आप आ, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हो तो होने वाला है। तो इस चैप्टर को आपको अच्छे से पढ़ना है। चलो बाकी कहूंगा अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा लेना। साथ ही अभी आपको जो ये स्क्रीन पे एप्लीकेशन दिख रही है यूपीएमएसपी स्टडी, इसे भी डाउनलोड कर लेना, ये आपकी स्टडी में काफी आपकी हेल्प करेगी। साथ ही यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर, उसके अलावा जो भी नोट्स हैं मेरे पास वो सारे के सारे यहाँ बिल्कुल आपको फ्री में अवेलेबल है, कोई भी पैसे आपसे नहीं लिए जाएंगे। तो ये ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो, ये हमारी ही ऐप है, किसी और की नहीं है, ठीक है। चलो हम लोग शुरू करते हैं इस चैप्टर्स को। देखो एक्चुअली बनाने में ना ये जो सारा सिस्टम है काफी मेहनत लगता है, तो मैं कहूंगा यार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो इस पे मैं मेहनत पे नहीं बोलता हूँ, आप कंटेंट देखो पहले मैं क्या आपको मतलब पढ़ाता हूँ, उसके आधार पे आप चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे फॉलो करना और आप मुझसे मैथ पढ़ने को डिसाइड करना कि आप मुझसे मैथ पढ़ना चाहते हो या नहीं। क्लियर? सबसे पहले चलो हम लोग शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। मैं थोड़ा लिख देता हूं चैप्टर का नाम, इसमें ही बहुत बड़ी चीज छिपी हुई है। यहाँ पे मैं चैप्टर का नाम लिखता हूं। चैप्टर का नाम क्या है? दो चर वाला, वाला होगा या वाले होगा मुझे नहीं पता, देख लूं क्या, चलो यार देख ही लेता हूं। मैं यहाँ एनसीईआरटी बुक खोल रखा है क्योंकि मेरे पास भी न्यू एनसीईआरटी बुक नहीं है। दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, ठीक है। चलो, ये चैप्टर का नाम है आपका दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। अब इस नाम में ही एक बहुत बड़ी चीज छिपी हुई है, दो चर। चर मीन्स मैंने आपको चर और अचर पद बताया था। जैसे चर क्या होते हैं, बहुपद जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उसमें बताया था कि चर और अचर पद क्या होते हैं। जैसे चर पद जैसे X Y Z A B C D, ये अचर पद होते हैं, और अचर पद जैसे दो तीन चार, ये जो संख्याएं होती है अचर के अंतर्गत आती हैं। क्लियर? तो यहां बोल रहा है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, मतलब ऐसा रैखिक समीकरण, ऐसा समीकरण जिसमें दो चर अवेलेबल हो। दो चर मतलब जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे अगर लिखूं तो देखो, जैसे three x plus two y बराबर जीरो। आप जानते हो समीकरण में हमेशा बराबर में इधर जीरो रहेगा, लेकिन बहुपद में ऐसा नहीं होता है। मैंने बहुपद पढ़ाया हुआ था, अगर आप अच्छे से देखे होंगे बहुपद के सारे लेक्चर तो इस बारे में आप जानते होंगे। तो देखो यहाँ पे एक यहाँ पे चर है और एक यहाँ पे चर है, दो चर है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, दो चर वाली रैखिक समीकरण या दो चर वाली एक तरह से समीकरण बोल सकते हैं। इसका इस तरह से भी टाइप हो सकता है कि three x plus two y plus three बराबर जीरो लिख दिया जाए तो ये भी दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म है। क्यों? क्योंकि यहाँ देखो एक चर पद यहाँ है, एक चर पद यहाँ है, बाकी जो भी है वो अचर पद है। तो ये भी दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म है, आपको ध्यान में रखना है, चाहे ये हो गया चाहे ये हो गया। और इसमें आप हमेशा ध्यान रखना इसका टाइप क्या होता है, इसको हम लोग लिखें तो ये होता है A x one plus B y one, यहाँ पे मतलब प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, प्लस सी वन बराबर जीरो, जिसमें जो एक्स वन का गुणांक यहाँ पे मतलब इसका गुणांक एक्स का गुणांक यहाँ पे जो पहला वाला चर पद है उसका गुणांक यहाँ पे जो होता है वो ए होता है, इसका जो गुणांक यहाँ पे होता है ये बी होता है, और अंत में जो ये स्वतंत्र होता है ये आपका सी होता है। इस चीज को आपको याद रखने की जरूरत है क्योंकि इसकी आगे बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। क्लियर? अब चलो यहाँ पे तो दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म आप समझ गए कि क्या होता है। अब इसके सॉल्व करने को मतलब इसके सॉल्यूशन के निम्न दो मेथड फेमस हैं, एक ग्राफिकल मेथड ग्राफीय विधि, और सेकंड होता है बीजगणितीय विधि। और बीजगणितीय विधि की तीन विधियां फेमस हैं जो आप लोग के एग्जाम में सामान्यतः पूछी जाती हैं, आ, लेकिन उन पे अभी हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। थोड़ा सा यहाँ मैं आ जाता हूँ, इसको इरेज कर लेता हूँ। आप लोग के मन में एक ये क्वेश्चन उठ रहा होगा कि भैया अगर ऐसे हो जाए कि थ्री एक्स प्लस टू बराबर सेवन ऐसे हो जाए तो, क्या यह दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म हुई? तो मैं बोलूंगा या आप भी बोल सकते हो कि नहीं, क्योंकि इसमें केवल एक चर है। तो इसको हम लोग बोलेंगे एक चर वाली रैखिक समीकरण युग्म। लेकिन चूंकि इस पे हमें फोकस इसलिए नहीं करना है क्योंकि आप लोग का चैप्टर का नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, इसमें हमें दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के बारे में ही पूरा का पूरा पढ़ना है। जितना भी इसमें आप समीकरण या जितना भी क्वेश्चन देखोगे उसमें हमेशा क्या होंगे, दो चर होंगे। क्लियर? और यही हर जगह यूज होता है सबसे ज्यादा। ये एक चर वाला रैखिक समीकरण युग्म का कोई मतलब नहीं होता, इसको आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। क्लियर? इसको सॉल्व करने का जैसे थ्री एक्स प्लस टू बराबर सात है, तो यहाँ से आप x का मान निकालो तो थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये दो उधर जाएगा तो सात में से घट जाएगा तो पांच बचेगा, और x बराबर ये क्या हो जाएगा, तब तीन यहाँ गुणा है तो उधर जाकर पांच बटे तीन हो जाएगा। तो इस तरह से आपने x का मान ज्ञात कर लिया। तो ये काफी आसान होता है एक चर वाला रैखिक समीकरण युग्म। हमें फोकस करना है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म पे। चलो देखो, ये जो चीजें मैं बता रहा हूं ना, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट हैं और यही कॉन्सेप्ट आप पढ़ोगे ना तो आपके हमेशा दिमाग में बैठा रहेगा। आप आज से दो साल तीन साल बाद भी उस सवाल को कर सकते हो। बाकी आप केवल जाओगे कि एग्जाम्पल्स को देखोगे, एग्जाम्पल्स ऐसे सॉल्व किया है, मैं भी ऐसे सॉल्व किया, प्रश्नावली के सवाल आप लगाने लगे, हो सकता है आप उस टाइम आप लगा लोगे, लेकिन वो आपके ज्यादा दिन दिमाग में नहीं रहेगा, एग्जाम टाइम में भी वो धोखा दे सकता है। इसलिए आप एकदम अच्छे से कॉन्सेप्ट सहित डीप में पढ़ो, जो भी चीजें पढ़ो, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करो, वो आपके माइंड में हमेशा रहेगा। और आप ऐसे पढ़ो ना, इस सोच से पढ़ो कि मुझे भी कल किसी को पढ़ाना है। अगर इस सोच से आप पढ़ते हो ना तो मैं गारंटी देता हूं कि पढ़ने में आप काफी अच्छे हो जाओगे और साथ ही आप लोग का मैथ में फुल में फुल मार्क आएगा। चलो आगे हम लोग चलते हैं। देखो मैंने क्या बोला, दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म, जैसे मैं ऐसे लिख देता हूं three x plus four y बराबर सेवन या बराबर जीरो, कुछ भी इधर आ, लिख सकते हैं। तो ये हम लोग की एक दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म हो गई। क्लियर? अब इसको सॉल्व करने के दो मेथड हैं। सॉल्व करने के कितने मेथड है? दो मेथड है। फर्स्ट ग्राफीय विधि, ग्राफीय विधि, और सेकंड है बीजगणितीय विधि, बीजगणितीय विधि। ये बीजगणितीय में ऐसे रहेगा शायद ना, चलो कोई दिक्कत नहीं। चलो बीजगणितीय विधि। अब देखो ये ग्राफीय विधि ये तो अपने आप में स्वतंत्र है। अब बीजगणितीय विधि में तीन विधियां काफी फेमस हैं। जी हाँ मेरे दोस्त, इसमें तीन विधियां काफी फेमस है। आपको दिखाई दे रहा है? हाँ दिखाई दे रहा है। मैं लिख देता हूं कौन कौन सी वो विधियां हैं। इसमें बीजगणितीय विधि की तीन विधियां हैं सॉल्व करने की। फर्स्ट है प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन विधि। सेकंड क्या है? सेकंड है आप लोग का विलोपन विधि, विलोपन विधि या जिसको एलिमिनेशन मेथड इंग्लिश में बोलते हैं, काफी फेमस है, इसी का सब लोग लगभग यूज करते हैं। और जो तीसरा है वो है वज्र गुणन विधि, वज्र गुणन विधि। लेकिन यहां पे आप जरा ध्यान देना, जो ये बीजगणितीय विधि है, इसको ये तीन थे सॉल्व करने के मेथड है, इसमें से ये इस बार आपको यही केवल दो मेथड पढ़ना है। ये तीसरा जो मेथड है वज्र गुणन विधि, इसका जो एनसीईआरटी का बुक इस बार रैशनलाइज किया गया है, मतलब आप जानते होंगे कि इस बार एनसीईआरटी की बुक ने अपने सारे जैसे गणित का भी साइंस का भी बहुत सारे उसमें से चैप्टर्स, बहुत सारे टॉपिक्स को हटा दिया है, तो उसी में से इसको हटा दिया। अब चाहे 2024 के बोर्ड एग्जाम हो, 25 का, 26 का, ये टेंथ क्लास से पूरा का पूरा हटा दिया गया, अब इसको नहीं पढ़ना है बच्चों को, तो इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। अब आप लोग कहोगे कि भैया हमें पढ़ा देना, थोड़ा सिखा देना, तो मैं टाइम मिलेगा तो एक इस पे मतलब सिखा दूंगा, बस विधि सिखा दूंगा, लेकिन इस पे हमें प्रैक्टिस करने की आ, कोई जरूरत नहीं, इस पे सवाल लगाने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं। तो इन दोनों विधियों पे, बीजगणितीय विधि में हम लोग को प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि पे फोकस करना है, और एक ग्राफीय विधि है तो इस पे तो हमें फोकस करना ही करना है। ठीक, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है, इसको सॉल्व करने की दो विधियां फेमस है, ग्राफीय विधि और बीजगणितीय विधि। तो ग्राफीय विधि अपने आप में एक अलग है और बीजगणितीय विधि को सॉल्व करने के तीन मेथड होते हैं, प्रतिस्थापन, विलोपन और वज्र। लेकिन वज्र को आप लोग के बुक से हटा दिया गया है, तो ये केवल दो विधियां पढ़नी है, प्रतिस्थापन और विलोपन। बाकी प्रतिस्थापन और विलोपन को हम लोग नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। इस क्लास में हम लोग पूरी की पूरी फोकस करेंगे ग्राफीय विधि द्वारा सॉल्यूशन, क्योंकि जो पहला चैप्टर है ये पूरा पूरा एक तरह से बोल सकते हैं ग्राफीय विधि पे ही आधारित है। तो चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, आ, इससे हम लोग सीखते हैं कि क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है ग्राफीय विधि से। लेकिन इससे पहले हमें कुछ और चीजें समझनी पड़ेगी, चलो मैं आपको समझा देता हूं, तो उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो ग्राफ, आप जानते हो कि ग्राफ एक कार्टेशियन प्लेन में बनाया जाता है, कार्तीय तल पर बनाया जाता है। कार्तीय तल आप लोगों ने निर्देशांक ज्यामिति में ऐसे पढ़ा होगा, ये कार्तीय तल होता है जिसमें ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस होता है, आपने पढ़ा होगा। ये जो यहाँ पे होता है ये मूल बिंदु होता है जिसको हम लोग zero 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 comma zero बोलते हैं। और जीरो कमा जीरो में ये देखो आप मतलब निर्देशांक लिखते हो, जैसे कहीं लिखा है दो कमा तीन, आशा करता हूं आप नौवीं कक्षा में निर्देशांक पढ़े होंगे तो इसके बारे में थोड़ा जानते होंगे। जैसे दो कमा तीन लिखा है तो ये पहला वाला जो होता है ये एक्स निर्देशांक को डिनोट करता है और दूसरा वाला किसको, वाई को डिनोट करता है। तो यहाँ जो मूल बिंदु होता है इसका निर्देशांक जीरो जीरो होता है। मतलब कहने का मतलब कि यहाँ पे जो एक्स होता है उसका भी मान जीरो होता है और वाई जो होता है उसका भी मान जीरो जीरो होता है। ठीक, अब चलो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ चीज है आपको मैं समझाता हूँ। देखो इस हम लोग का क्या होता है कि इधर पूर्व दिशा, मतलब सीधी हाथ की ओर, सीधा हाथ की ओर इधर पूर्व दिशा होता है, क्लियर। और इधर इसके अपोजिट में इधर आपका क्या हो जाएगा, इधर आपका पश्चिम हो जाएगा। ऊपर आप लोग का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, और नीचे, नीचे आप लोग का इधर दक्षिण साइड हो जाएगा। तो ये आप लोग सबसे पहले तो ये दिशा याद रखना, दिशा याद रखना जरूरी है, आपके काम आएगा। पूर्व पश्चिम ऐसे आप लोग लिख रहे हो ना, तो लिखते हुए जिधर जाते हो इधर सीधे हाथ की तरफ पूर्व होता है, क्लियर। उसके अपोजिट में पश्चिम और ऊपर की तरफ उत्तर और नीचे की तरफ दक्षिण होता है, क्लियर। और ये एक्स अक्ष होता है, एक्स अक्ष होता है ये, और ये पूरा पूरा वाई अक्ष होता है ये वाला, क्लियर। आशा करता हूं आपको यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी, सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। एक मिनट थोड़ा रुक जाओ, हम लोग क्रमवाइज अपने टॉपिक से चल रहे हैं, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। चलो यहाँ मैं ओपन कर लेता हूँ। एक्चुअली यार क्या होता है ना कि मुझे खुद ये देखना होता है कि ये लिख रहा हूँ तो बाहर नहीं जा रहा है, उसके अलावा सारा टेक्निकल चीज मैनेज करना पड़ता है ना। तो चलो आप समझते होंगे कि ये कैसे हो रहा है, यही बहुत बड़ी चीज है बोर्ड पे पढ़ाना इस टाइम। अभी आप लोग आगे और देखोगे। अब देखो इधर एक एक्सिस अगर हम लोग देखें तो इधर इस साइड में आपका क्या होता है, जैसे यहाँ पे, जैसे मैं ये खींच देता हूं, ये एक दो तीन चार पाँच, इधर भी मैं एक दो तीन चार पाँच, ऊपर मैं ले लेता हूं एक दो तीन चार पाँच, मान लो पांच बिंदु, एक दो तीन चार पाँच, पांच पांच बिंदु मैंने चारों तरफ ले लिया। ये यहाँ मैं लिख देता हूं एक दो तीन चार पाँच, ये हम लोग का एक दो तीन चार पाँच। इधर ध्यान देना, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार और यहाँ पे माइनस पाँच हो जाएगा, क्लियर। और नीचे आप लोग का क्या हो जाएगा, माइनस वन, माइनस दो, minus three, minus four, minus five. यहाँ आप क्या समझे, यही चीज आपको समझना है कि मूल बिंदु से एक्स अक्ष के इधर पूर्व दिशा में हम लोग जाते हैं तो इधर सारी जो दूरियां होती है एक तरह से उसको हम लोग धनात्मक लेते हैं, सिंपल। इधर हम लोग इधर पश्चिम दिशा में एक्स अक्ष पे हम लोग ऋणात्मक लेंगे, ऊपर हम लोग धनात्मक लेंगे वाई एक्सिस पे, और नीचे हम लोग वाई एक्सिस पे ऋणात्मक लेंगे। क्लियर? इस कारण क्या होता है, इस कारण होता है ये कि जो पहला चतुर्थांश होता है ना, इसको चतुर्थांश बोलते हैं। देखो ये कार्टेशियन प्लेस इंग्लिश में बोलते हैं, और ऐसे मतलब ये पूरा का पूरा, ठीक है। और इसमें आप लोग के चार चतुर्थांश हो गए, जैसे ये पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा। ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, चार, सॉरी चार ये आपके चतुर्थांश हो गए। तो इसमें पहले चतुर्थांश में जितनी भी चीजें आती है वो धनात्मक होती है। ऐसे ऐसा क्यों? क्योंकि इधर देखो यहाँ पे एक्स अक्ष भी पॉजिटिव और यहाँ पे वाई एक्स भी पॉजिटिव, तो इसलिए यहाँ इसके अंतर्गत जितनी भी चीजें या जितने भी बिंदु आएंगे वो क्या होंगे, उसके दोनों चिन्ह धनात्मक होंगे। जैसे अगर मैं बोल दूं कि आप दो कमा तीन को दर्शाइए, मैं ऐसे बोल दूं यहाँ पे दो कमा तीन को आप कार्तीय तल में दर्शाइए, तो कैसे दर्शाओगे दो कमा तीन को? तो आप जानते हो दो क्या होता है, ये एक्स एक्सिस और ये इधर वाला ये वाई एक्सिस होता है, पहला वाला एक्स दूसरा वाला वाई, तो दो तीन, तो आप एक्स एक्सिस पे दो यहाँ पे है और वाई एक्सिस पे तीन यहाँ पे है, तो यहाँ पे आप ऐसे खींच दो, यहाँ पे यहाँ पे मिल गया, ये आपका दो कमा तीन हो गया बिंदु। क्लियर? तो ऐसे दर्शाया जाता है। तो देखिए यहाँ पे ये जो बिंदु है इसके अंतर्गत जो भी आएगा वो पॉजिटिव होगा। तो इसको थोड़ा मैं कर देता हूँ इरेज, ये हम लोग का मेन पॉइंट नहीं है, बस आपको समझाना है कि पहले में जो चिन्ह होता है एक्स और वाई एक्सिस दोनों का वो प्लस प्लस होता है। क्लियर? दूसरे में क्या होता है, ध्यान देना, दूसरे में देखो इस और इस इन दोनों के कारण यहाँ पे ये चतुर्थांश दूसरा बन रहा है। तो इसमें देखो सबसे पहले आप जानते हो कि सबसे पहले यहाँ पे x लिखा जाता है, उसके बाद y लिखा जाता है। तो x क्या है यहाँ पे, ये सॉरी x ये है, तो यहाँ पे x क्या है, यहाँ पे माइनस है, तो इसलिए पहला चिन्ह जो होगा वो माइनस होगा और दूसरा चिन्ह आप लोग का ये y के कारण ये बन रहा है तो ये प्लस होता है, तो यहाँ पे प्लस होगा। यानी दूसरे चतुर्थांश के अंतर्गत जितने भी बिंदु आएंगे उसमें x वाला जो बिंदु होगा वो माइनस होगा और y वाला बिंदु प्लस होगा। क्लियर? और तीसरे में देखो, तीसरे में आप लोग का x वाला बिंदु कहाँ है, ये है, और ये y वाला है, तो ये तो देख रहे हो दोनों निगेटिव है, तो ऐसे ये हो गया, मतलब तीसरे में दोनों चिन्ह निगेटिव होंगे, यानी तीसरे में जितने भी निर्देशांक आएंगे उन मतलब x और y दोनों का चिन्ह क्या होगा, निगेटिव होगा। जैसे इसमें आपके ऐसे मिलेंगे माइनस दो कमा माइनस पांच, ऐसे बिंदु यहाँ मतलब इसके अंतर्गत मिलेंगे। क्लियर? और इसमें आपके क्या मिलेंगे, मैं एक बार देख लेता हूँ, ठीक तो हम लोग लिख रहे हैं ना, हाँ, एक्स वाला ये बिंदु है, ठीक है, वाई वाला वो, हाँ क्लियर, ठीक है। और इसमें आपका क्या होगा, इसमें देखो इन दोनों बिंदुओं का ये चतुर्थांश निर्माण हो रहा है, तो यहाँ ये वाला प्लस और ये वाई वाला माइनस, यानी ये प्लस और कामा माइनस, ये चिन्ह होता है। इस चिन्ह को आप लोग को याद रखने की बेहद जरूरी है, क्योंकि ये कई जगहों पे काम आएगा। जब आप त्रिकोणमिति पढ़ोगे ना तो त्रिकोणमिति में भी ये आपके काम आने वाला है। तो पहले चतुर्थांश का चिन्ह प्लस प्लस होता है, क्यों होता है मैंने वो भी बता दिया। इसमें पहले चतुर्थांश इन दो मतलब कर्व के कारण बनता है, इन दो रेखाओं के कारण बनता है। तो इसमें चूंकि पहले x लिखा जाता है तो x वाला प्लस और y वाला भी प्लस, तो प्लस प्लस। इसमें इन दोनों कारण बनता है तो पहले x लिखा जाता है तो x का चिन्ह इधर माइनस होता है तो माइनस, और ये y वाला आपका प्लस होता है तो प्लस। ये इन दोनों के कारण बन रहा है तो यहाँ x पहले लिखा जाएगा तो ये माइनस, और इधर ये y उसके बाद लिखा जाएगा तो y भी माइनस है तो माइनस, और इधर इन दोनों के कारण ये चौथा चतुर्थांश बन रहा है तो इसमें x पहले लिखेंगे तो x वाला ये तो प्लस है तो प्लस, और ये आपका माइनस। क्लियर? बस इतना आपको याद रखना है कि जो पहला चतुर्थांश होता है उसका चिन्ह प्लस प्लस होता है, दूसरे का माइनस प्लस, तीसरे का माइनस माइनस और चौथे का प्लस माइनस। और ये दिशाएं भी याद रखनी है आपको, और इस बिंदु से आपको ये भी याद रखना है कि ऊपर क्या होता है, प्लस होता है, नीचे आपका माइनस होता है, इधर प्लस होता है, इधर माइनस होता है, ठीक है। ये पूर्व दिशा होता है, ये पश्चिम होता है, ये उत्तर होता है, ये दक्षिण होता है। सिंपल इतनी चीज है आपको याद रखना जरूरी है। चलो अब हम लोग आगे चलते हैं। मेन हम लोग का अब आ, बारी आता है अब ग्राफीय विधि द्वारा क्वेश्चन को समझना कि ग्राफीय विधि द्वारा हम लोग कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अब हम लोग मेन अपना क्वेश्चन समझते हैं। अब तक जो भी कॉन्सेप्ट था देखो इन क्वेश्चंस में यूज होगा, इसको भी मैं इरेज कर लेता हूं, एक मिनट। चलो भाई साहब, यहाँ पे मैं क्वेश्चन आपको शो कर देता हूं। यहाँ ये प्रश्नावली 3.1 ये क्वेश्चन है हम लोग का, उदाहरण नंबर फर्स्ट। ओके, एक और थोड़ा सा हम लोग कॉन्सेप्ट छोटा सा समझ लेते हैं, छोटा सा नहीं यही सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट है। उसके बाद इस प्रश्नावली को हम लोग सॉल्व करेंगे। देखो हम लोग की अगर दो यहाँ पे हाँ ध्यान देना, पहला तो हम लोग के रैखिक समीकरण युग्म दिए। युग्म मीन्स चैप्टर का क्या नाम है, रैखिक समीकरण युग्म, यानी जो समीकरण रहेगी हमेशा युग्म में रहेंगी, जो, जोड़े में रहेंगी, तभी हम लोग उसको हल उल कर सकते हैं। अगर दो समीकरण जैसे three x plus four y बराबर हमें दो दिया है, तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, कर ही नहीं सकते, अकेले सॉल्व नहीं हो सकता। जब एक और समीकरण है कि four x minus two y या प्लस टू वाई कुछ भी रहे, माइनस टू वाई बराबर जीरो, तब इसको हम लोग दोनों को सॉल्व कर सकते हैं। अकेले हम किसी को मतलब दो चर वाली रैखिक समीकरण को सॉल्व नहीं कर सकते। इसीलिए चैप्टर का नाम क्या है, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। युग्म मीन्स जोड़े में रहेंगे हमेशा, ये कम से कम दो रहने ये चाहिए ही चाहिए। क्लियर? तो यहाँ पे ध्यान देना थोड़ा, अगर दो हम लोग की रैखिक समीकरण युग्म है, पहला हम लोग का क्या है, a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो, ये पहली हम लोग की समीकरण है। दूसरी हम लोग की समीकरण, यहाँ पे इस समीकरण एक इसको लिख देता हूँ, और दूसरी हम लोग की मान लो मैं लिखता हूँ a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो, ये हम लोग की समीकरण क्या हो गई, दो हो गई। अगर ये हम लोग के पास मान लो दो समीकरण है, तो इसमें देखो x यहाँ पे जो होता है पहला चर उसका गुणांक यहाँ पे a होता है, इसका गुणांक ये b और ये अपने आप में स्वतंत्र होता है c, ये पहले मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक। और इसको मैंने a2 इसलिए ले लिया कि दोनों एक पास है तो इसको a1 इसको a2 मैंने मान लिया, इसको b1 तो इसको b2, ये c1 तो इसको c2 मैंने मान लिया। मान लो ये दो आपके पास समीकरण हो, दो चर वाली, और इन समीकरण का आपसे पूछ दे कि इसका हल है कि नहीं है, मतलब आपसे दो समीकरण दे दे कि two x plus three y बराबर पाँच या पाँच एक्स प्लस थ्री वाई बराबर जीरो, इसका बताओ हल है कि नहीं है। तो कैसे आप पता करोगे, क्या इसको मान लो ऑब्जेक्टिव में आ जाता है तो क्या इसको आप सॉल्व करोगे या सॉल्व कर कर पता लगाओ कि हल है कि नहीं है? वो तो ठीक है सॉल्व कर सकते हो, लेकिन काफी लंबा मेथड हो जाएगा। तो उसके लिए एक शॉर्ट एकदम मेथड है और ये विधि है, एक तरह से समझ जाओ, और इसको काफी आ, फोकस किया गया है इस चैप्टर में। आप लोग का जो मतलब बुक है उसमें भी ये अभी जो चीजें मैं बताऊंगा ये चीजें मिल जाएंगी। हम लोग क्या करेंगे कि इसके लिए यहाँ पे A one, A A two, B one, B two और सी वन, सी टू में कंपेयर करेंगे। अगर यहाँ दो समीकरण हमें इस प्रकार की दी हुई है, दो चर वाली, अगर यहाँ पे ए वन बटे जो ए टू है, मतलब ए वन और ए टू, इन दोनों का अनुपात बराबर ना हो, ये देखो बराबर ना हो का चिन्ह क्या होता है, जैसे बराबर और इधर हमने कट कर दिया, इसका मतलब कोई बराबर नहीं है, किसके, बी वन बटे बी टू के। तो क्या होगा इस स्थिति में, क्या होगा कि जो दी गई समीकरण है उसका केवल एक हल होगा, केवल एक हल होगा। और अगर ये तो बीजगणितीय विधि से हम लोग बोल रहे हैं कि एक हल होगा, और अगर ग्राफिकल मेथड से देखें तो अगर ये रैखिक समीकरण है तो वहां पे केवल जो रेखाएं हैं दोनों एक दूसरे को एक बार कट करेंगी, यहाँ एक बार कट, कहीं ना कहीं एक मतलब एक बार कट करेंगी। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखने की जरूरत है कि अगर ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू हो, तो अगर रैखिक मतलब ये रेखा का समीकरण है किसी, तो रेखाएं क्या होंगी कि एक दूसरे को कट करेंगी एक जगह पे, क्लियर। और इसका केवल क्या होगा, एक हल होगा, केवल एक हल होगा। क्लियर है आपको?
तो ये पहला चीज है। दूसरा देखो, दूसरा देखो, इसको आप नोट कर लो, बाकी आपके बुक में दिया हुआ है, मैं यहाँ पे बुक ओपन कर लेता हूँ और बता देता हूँ किस पेज नंबर पे दिया हुआ है। एक मिनट, ये चैप्टर नंबर थर्ड, यहाँ आ जा भाई। ये नई जो एनसीईआरटी की बुक है ना, उसके अनुसार पेज नंबर तीस पे ये चीजें दिया हुआ है। बाकी मुझे नहीं पता कि पुरानी बुक के अनुसार किस पेज नंबर पे दिया है, दिया हुआ है, लेकिन आप लोग ना अपना ये जो चैप्टर नंबर थ्री ओपन करोगे तो उदाहरण वाला सेक्शन ओपन करोगे तो उसमें पूरा का पूरा एक चार्ट बनाया हुआ है, उसका नाम लिखा है साड़ी 3.1 ऐसे कर कर, और इसमें ये जो चीजें मैं बता रहा हूँ ये दिया हुआ है, इसको साथ में आप लिख लो और वहां से भी देखकर ये चीजें आप लोग याद कर सकते हो। क्लियर? अब चलो आगे चलते हैं। इसका एक हम लोग उदाहरण के माध्यम से चीजें समझे क्या, रुक जाओ यहाँ, ठीक है। इसका एक हम लोग उदाहरण के माध्यम से भी समझ लेते हैं। जैसे आप लोग के बुक में दिया हुआ है, मैं देख सकता हूँ x माइनस टू वाई बराबर जीरो। एक हमें समीकरण क्या दिया हुआ है, x माइनस टू वाई बराबर जीरो, और एक समीकरण क्या दी हुई है, three x plus four y minus बीस। Okay, three x minus four y plus बीस बराबर जीरो। ये दो हम लोग की समीकरण दी हुई है, three x plus four y minus बीस बराबर जीरो। आशा करता हूँ आपको दिख रहा होगा। एक मिनट रुक जाओ भाई साहब, हाँ आपको दिख रहा है। पहला ये समीकरण x माइनस टू वाई बराबर जीरो और दूसरी three x minus four y plus बीस बराबर जीरो। ठीक है, यही है। मैं एक बार और चेक कर लेता हूँ कि गड़बड़ ना हो चीजें। ठीक है, यही है। अब देखो यहाँ पे आपको ध्यान देने में जरूरत है, हम लोग देखते हैं कि इसका हल है कि नहीं है। हल इसका कब होगा और एक हल कब होगा, जब इसमें ए वन बटे ए टू बी वन बटे बी टू के बराबर न हो। तो देखो ए वन क्या होता है, यहाँ x का गुणांक, मतलब पहला वाला चर, यहाँ x का गुणांक यहाँ कुछ नहीं है, मतलब एक है, तो ए वन का जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक लिख सकते हैं बटे में A two. A two means इस वाली दूसरी वाली समीकरण का ये वाला, तो ये एक बटे तीन हो गया और ये बराबर हम लोग देखते हैं। अब देखो इधर हम लोग बी वाला देखते हैं, बी वाला पद, तो बी क्या होगा, क्योंकि ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू, एक तरह से इसको आप फार्मूला ही समझ जाओ, ये आपका मतलब फार्मूला समझ जाओ या शर्त समझ जाओ, ये शर्त है। तो आपका बी वन क्या हो गया, बी वन ये हो गया, और इसको चिन्ह सहित लेंगे भाई साहब, इसको भी ध्यान रखना है। तो माइनस दो बट्टा में ये हम लोग का क्या हो जाएगा, ये हम लोग का यहाँ पे बी वन मतलब ये बी वन हो गया, ये बी टू हो गया, बी टू क्या हो गया माइनस चार, और ये तो आपका सी सी टू हो गया, और यहाँ पे यहाँ पे देखो यहाँ पे सी अवेल, मतलब सी वन अवेलेबल ही नहीं है, तो चलो यहाँ तो हमें कोई जरूरत नहीं है इसमें क्योंकि यहाँ सी है ही नहीं। तो यहाँ देखो इसको आप कटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा, एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं। क्लियर? हाँ। तो क्या ये दोनों आपस में बराबर हैं? तो बराबर नहीं है। तो एक तरह से बोल सकते हैं कि जो ये समीकरण युग्म है अगर बराबर नहीं है ए वन बटे ए टू बी वन बटे बी टू आपस में, तो बोल सकते हैं कि इस समीकरण का केवल एक हल होगा। क्लियर? क्या होगा? यहाँ पे माइनस ही तो है ना। अच्छा चलो, आपके बुक में यहाँ पे प्लस दिया हुआ है, बाकी यहाँ पे माइनस भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे ए वन बटे ए टू और बी वन बटे बी टू का अनुपात आपस में बराबर नहीं है। बराबर नहीं है तो हम लोग का मतलब क्या है सर, अगर ये आपस में बराबर नहीं है तो ये जो समीकरण दी हुई है इस समीकरण का केवल एक हल निकलेगा, एक ही हल होगा। आप इसको सॉल्व करना, सॉल्व करोगे तो देखना केवल एक हल निकलेगा। क्लियर? अब देखो, अभी इसको हम लोग चलो छोड़ो, सॉल्व नहीं करते हैं। अब देखो, अगर ये रैखिक समीकरण हो, मतलब ये एक रेखा का ये समीकरण हो, एक ये रेखा का समीकरण हो, तो जो दोनों रेखाएं हैं ना एक दूसरे को किसी बिंदु पे एक बार प्रतिच्छेद करेंगी। तो ये पहला शर्त जो है इसको आप लोग याद रखना। क्लियर? चलो अब दूसरी शर्त पे हम चलते हैं। ये पहला शर्त हुआ कि दो हम लोग के रैखिक समीकरण है और उसमें ए वन बटे A two equal to not हो बी वन बटे बी टू के, तो जो दोनों समीकरण होंगे उसका केवल एक हल निकलेगा। ठीक है, एक अद्वितीय हल होगा, एक ही हल होगा, एक से ज्यादा हल नहीं होगा। और अगर हम लोग ग्राफीय मेथड से देखें तो अगर ये रैखिक समीकरण है तो दो रेखाएं मतलब एक दूसरे को एक ही जगह पे कट करेंगी, एक जगह पे कट करने का मतलब कि उसका एक ही सॉल्यूशन। क्लियर? चलो अब इस चीज को मैं इरेज करता हूं। यहाँ पे कितना टाइम हो गया भाई साहब, आई थिंक वीडियो लंबी खींच गई क्या, आधे घंटे, कोई दिक्कत नहीं, चलो एक घंटे की वीडियो हो सकती है, होगी, क्योंकि हम लोग को अभी उदाहरण के क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। अब यहाँ पे देखो दूसरा, दूसरा क्या है, अगर दूसरा ये है कि अगर ए वन बटे ए टू, ये दूसरी शर्त है या दूसरा एक तरह से आप नियम समझ जाओ, जो भी समझो, ए वन बटे ए टू बराबर हो किसके, बी वन बटे बी टू के, और ये ये भी बराबर हो सी वन बटे सी टू के, तब क्या होगा, मतलब तीनों पद आपस में बराबर हो जाए, ए वन और ए टू का अनुपात बी वन बटे बी टू के अनुपात के, और यही अनुपात सी वन बटे सी टू के, यानी तीनों के अनुपात आपस में बराबर हो जाए तब क्या होगा, इस स्थिति में क्या होगा। तो आप लोग साफ साफ अपनी बुक में देखना, लिखा होगा कि रेखाएं क्या होंगी, संपाती होंगी। अब संपाती का कितना मतलब कितने लोग मतलब नहीं समझते हैं। संपाती मीन्स यहां देखो मैं समझाता हूं, जैसे ये एक रेखा है, और ऐसे ये एक बार कट कर दी, तो ये तो तिर्यक रेखा हुई क्योंकि यहाँ एक बार कट कर रही है। क्लियर। समानांतर क्या होती है, जैसे ये रेल की पटरियों के समान, ये एकदम सीध, ये एकदम सीध, ये आगे कहीं तक भी लेते जाओ आपस में ये कटेंगी नहीं, तो ये क्या होती है, समानांतर होती हैं। और संपाती क्या होती है, संपाती मीन्स जैसे ये एक रेखा है और इसी के ऊपर कोई दूसरी रेखा आ गई, एकदम उसके ऊपर ही, जैसे ये एक रेखा इसके ऊपर एक रेखा आ गई, तो इसको हम लोग बोलते हैं संपाती। ठीक है, एक मिनट, सॉरी यार, देखो तो संपाती का आप मतलब समझ गए। तो इस स्थिति में क्या होगा कि अगर a1 बटे a2, b1 बटे b2 और c1 बटे c2 इन सभी का अनुपात आपस में बराबर आ जाए, तो जो अगर ये रैखिक समीकरण है, यानी एक रेखा का ये मतलब एक रेखा का ये, एक रेखा का ये, ये रेखा के समीकरण है, जो जो दोनों रेखाएं होंगी एक दूसरे पे ओवरलैप करेंगी। ओवरलैप मीन्स एक ये पहली रेखा और दूसरी रेखा इसी के ऊपर हो जाएगी। क्लियर। इस स्थिति में क्या होगा कि भाई ये तो रेखाएं एक दूसरे को हर जगह पे कट कर रही हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं कि बहुत सारी बिंदुओं पे कट कर रही हैं, अब पता नहीं कितने बिंदु पे एक दूसरे को कट कर रही है, छू रही हैं, तो इसलिए इसके क्या होते हैं, इसके अनेक हल होते हैं। क्या होते हैं, अनेक हल होते हैं। क्लियर। अगर दो हम लोग के रैखिक समीकरण है उसमें ए वन बटे ए टू बराबर हो बी वन बटे बी टू के और वही बराबर हो सी वन बटे सी टू के, तो जो उसका हल होगा उसका अनेक हल होगा, उस प्रकार के समीकरण का अनेक हल होगा। और अगर रेखा के रूप में देखा जाए तो रेखाएं एक दूसरे पे ओवरलैप करेंगी, मतलब, मतलब क्या है कि एक दूसरे के संपाती होंगी। क्लियर है। तो ये दूसरा भी आपको आ, जो शर्त है, ये दूसरी शर्त है, वो भी क्लियर। चलो इस पे एक सवाल भी आ, दिया हुआ है, आ, मतलब वही समझाया हुआ है आपके बुक में। ठीक है, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है two x plus three y minus nine. यहाँ पे यार ये two x plus three y minus nine या नौ बराबर zero, two x plus three y minus नौ बराबर zero, four x plus six y, उसके बाद क्या है four x plus six y, four x plus six y minus अठारह बराबर जीरो। ये हम लोग के पास दो समीकरण, ये समीकरण एक, समीकरण दो, ये दो समीकरण है। चलो इस समीकरण के माध्यम से चेक करते हैं कि इसमें ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू का अनुपात क्या है। अगर मैं ए वन बटे ए टू यहाँ पे देखूं, यहाँ रुक जाओ, अपने आप को मैं ओपन कर लेता हूँ।
बार बार देखो बुक भी ओपन करना पड़ रहा है लैपटॉप में और थोड़ा अप, मतलब ये सिस्टम भी ओपन करना पड़ रहा है, तो थोड़ी दिक्कत हो रही है, लेकिन मैनेज कर लेना। यहाँ पे देखो अगर ए वन बटे ए टू यहाँ पे देखा जाए, ये ए वन है, ये ए टू है, ये बी वन है, ये बी टू है, ये सी वन है और ये सी टू है। तो ए वन बटे ए टू यानी दो बटे चार, दो बटे चार। अब इसको आप काटोगे तो ये एक बटा दो हो जाएगा। ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू देखते हैं। अब देखो बी वन बटे बी टू क्या है, ये है तीन बटा छः, इसको काटोगे तो तीन दूना छः, यानी इसका मान भी एक बटा दो, ठीक है, और बराबर सी वन बटे सी टू, तो ये सी वन है, ये सी टू है। अब इसको आप काटोगे तो क्या हो जाएगा, लेकिन यहाँ यार मान तो निगेटिव में नहीं, निगेटिव में नहीं आएगा क्योंकि ये माइनस ये माइनस, तो ये नौ दूना का अट्ठारह, नौ दूना का अट्ठारह यानी एक और ये दो, यानी ये माइनस एक बटे में माइनस दो ये भी हो गया। देखो ये नौ बटे अट्ठारह है तो नौ दूना का अट्ठारह, एक बटा दो हो गया और ऊपर भी माइनस नीचे भी माइनस, तो माइनस माइनस कट जाएगा, यानी वही एक बटा दो ये भी हो जाएगा। यानी यहाँ पे देखो ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू, तीनों का जो अनुपात है आपस में क्या आया, समान आया, बराबर आया, बराबर आया। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो ये समीकरण है ना, इस समीकरण के कई सारे हल हो सकते हैं। मतलब कई सारे हल कहने का मतलब कि x का मान कई सारा हो सकता है, y का मान कई सारा हो सकता है, जिसको यहाँ पर रखोगे तो वो जीरो के बराबर आएगा। क्लियर। और अगर ये दोनों रैखिक समीकरण युग्म है, मतलब ये एक रेखा का समीकरण है और ये भी एक रेखा का समीकरण है, तो अगर रेखा के रूप में देखा जाए या ग्राफ के रूप में देखा जाए तो जो ग्राफ प्राप्त होगा उसमें दोनों रेखाएं एक दूसरे के ऊपर ऐसे ओवरलैप करती हुई जाएंगी। क्लियर। यहाँ देखो पूरे के पूरे ओवरलैप नहीं हुई है, मैं खांच नहीं पा रहा हूँ, खींच नहीं पा रहा हूँ, ऐसे ऊपर एक दूसरे के ऊपर होंगी। क्लियर है। तो ये दूसरी शर्त है। दूसरी शर्त आपको समझ में आ गई कि अगर ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू तीनों आपस में, मतलब तीनों का अनुपात आपस में बराबर हो तो जो दोनों मतलब समीकरण होंगी उसका अनेक हल होगा। अगर एक रेखा के रूप में देखा जाए तो रेखाएं एक दूसरे पे संपाती होंगी। क्लियर। आशा करता हूं ये दूसरी शर्त भी आपको समझ में आ गई होगी। अब चलो हम लोग तीसरी शर्त समझ लेते हैं और उसके बाद हम लोग एग्जाम्पल्स के क्वेश्चन लगाएंगे। यहाँ पे तीसरी शर्त को हम लोग समझ लेते हैं, इसको थोड़ा मैं कर लेता हूँ इरेज। तीसरी शर्त क्या है, शर्त नंबर तीन क्या है, यहाँ पे देख लो। शर्त नंबर तीन, शर्त नंबर तीन ये है कि ए वन बटे ए टू तो बराबर हो बी वन बटे बी टू के, ए वन बटे ए टू बी वन बटे बी टू के बराबर हो, लेकिन ये दोनों बराबर ना हो सी वन बटे सी टू के।
क्लियर? तो इस स्थिति में क्या होगा कि मतलब ए वन बटे ए टू और बी वन बटे बी टू, इन दोनों का अनुपात आपस में बराबर हो, लेकिन ये दो, ये दोनों बराबर है, मतलब इसका भी मान हो सकता है एक बटा दो आ जाए, इसका भी एक बटा दो आ जाए, लेकिन ये बराबर नहीं है तो ये एक बटा दो नहीं आएगा, तीन बटे चार कुछ भी आ सकता है इस प्रकार। तो इस स्थिति में क्या होगा, अगर दो हमें समीकरण दी हुई है, समीकरण एक और समीकरण दो, अगर ये रैखिक समीकरण है यानी एक रेखा की समीकरण है, अगर ग्राफ के रूप में देखा जाए तो ग्राफ में रेखाएं हमें कुछ इस प्रकार से एक दूसरे के समानांतर प्राप्त होंगी। समानांतर प्राप्त होने का मतलब कि एक दूसरे को कहीं भी टच नहीं कर रही है, मतलब इसका एक भी हल नहीं होगा। क्लियर? तो आशा करता हूं आपको सारी चीजें यहां तक क्लियर हो गई होंगी। अगर अब आपको दो समीकरण दे दिया जाए और पूछा जाए इसके कितने हल हैं, हल हैं कि नहीं है या अनेक हल हैं, तो आप बता सकते हो। आपके एग्जाम में क्या करेगा, दो समीकरण दे देगा और पूछ देगा कि क्या ये आ, मतलब ठीक है, जैसे दो आपको समीकरण दे दिया, जैसे ये दो समीकरण मैं लिख ही देता हूँ, क्वेश्चन ही बना देता हूँ। जैसे आपके एग्जाम में x प्लस टू वाई बराबर पाँच और three x plus four y बराबर छः, मान लो ये दो समीकरण आपके एग्जाम में दे दिया। ऐसे भी कोई भी समीकरण दे सकता है और चा, चार ठे ऑप्शन, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो चार ठे ऑप्शन बना देगा कि इसके ह, मतलब हल के बारे में, तो अनेक हल हैं, एक हल है, आ, यहाँ हमने अनेक बोला मतलब एक से ज्यादा यहाँ पे आ, यार भूल गया, चलो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि यहाँ पे अनेक हल हैं, अनेक हल मीन्स बहुत ज्यादा। इस स्थिति में अगर रेखा का मतलब रेखाओं को देखा जाए तो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगी। यहाँ पे एक हल है, एक हल, एक हल की स्थिति में क्या होता है कि रेखाएं एक दूसरे को कट करती हैं, और यहाँ पे मैं लिख देता हूं कि कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है तो कोई हल नहीं है कि इस रूप में रेखाएं क्या होती है, एक दूसरे के समानांतर होती हैं। और फोर्थ में यहाँ इनमें से कोई नहीं लिख देता हूं। इस तरह से क्वेश्चन बना देगा आपके एग्जाम में। अब यहाँ इनको आपको ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू में आपको देखना होगा, कंपेयर करना होगा कि क्या कौन सा शर्त पालन करता है और उसके अनुसार यहाँ ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, चूज करना होगा। क्लियर है? तो इस तरह से क्वेश्चन दे सकता है। एक और क्वेश्चन, हाँ जी, तो चलो आ, यार अभी एक बड़ा पंगा हो गया। आ, ये वीडियो अभी पता नहीं क्यों अपने आप आ, ये कट हो गई थी और मैं उसी तरह वीडियो शूट कर रहा था।
मतलब पाँच मिनट की मेहनत बर्बाद। लेकिन चलो कोई दिक्कत नहीं, अभी जो मैंने ये बताया आपको दोहरा देता हूँ और एडिट करते समय इस आ, इस रिकॉर्डिंग को उसमें मैं मर्ज कर कर आप लोग के लिए वो एडिट कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो यहाँ थोड़ा मैं इस चीज़ को इरेज कर लेता हूँ। वही अभी जो हमने तीनों शर्त अभी पढ़ी उसी को मैं यहाँ पे दोहराया हूँ, एक बार और दोहरा लेता हूँ। और यहाँ पे एक आ, संगत वाली चीज़ अलग है, चलो मैं बता देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे चलो एक मिनट मैं थोड़ा इरेज कर लेता हूँ और उसके बाद हम लोग चीज़ों को एक बार और दोबारा समझ लेते हैं। देखो मैंने आपको बताया कि क्वेश्चन कैसे पूछेगा, जैसे दो आपको समीकरण दे देगा और बोलेगा कि इसके कितने हल हैं, या पूछ देगा कि इसके हल हैं कि नहीं है। तो उस मतलब तीनों जो मैंने शर्त बताया उन तीनों शर्त पे आप मतलब दोनों समीकरण का ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, उसको मतलब क्या करोगे, अप्लाई करोगे और देखोगे कौन सी शर्त को पालन कर रहा है, उसका मतलब क्या मैंने बताया उसके अनुसार आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में टिक कर सकते हो। लेकिन यहाँ आपसे एक और प्रकार का क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे आपको दो समीकरण दे दिया, एक ये समीकरण दे दिया, एक ये दो समीकरण दे दिया, और इन समीकरण में पूछ देगा कि क्या ये दोनों संगत हैं, संगत हैं कि नहीं है, और संगत हैं तो इसे ग्राफीय विधि से हल कीजिए। जैसे यहाँ पे देखो आपका एग्जाम्पल में फर्स्ट ही क्वेश्चन पूछा हुआ है, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। देखिए ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण दो समीकरण में दिया हुआ है और ये संगत है कि नहीं है, और यदि ये संगत है तो इसे ग्राफ द्वारा हल कीजिए। तो अभी इसको हम लोग हल करेंगे, लेकिन सबसे पहले थोड़ा कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, ये संगत का कॉन्सेप्ट क्या है। लेकिन इसको चलो मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, संगत इसका मतलब क्या है इसको समझ लेते हैं। लेकिन उससे पहले अभी जो हमने तीनों शर्त देखा उन तीनों शर्त को एक बार दोहरा लेते हैं, क्योंकि वही सबसे ज्यादा एक तरह से बोल सकते हैं इस प्रश्नावली के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहली शर्त क्या थी यहाँ पे, पहली शर्त थी कि ए वन बटे ए टू बराबर न हो बी वन बटे बी टू के। तो इस स्थिति में अगर दो रेखाएं हैं, मतलब पहली रेखा का एक समीकरण, एक दूसरी रेखा का समीकरण, तो दोनों रेखाएं एक दूसरे को क्या करेंगी, प्रतिच्छेद करेंगी, एक जगह पे काटेंगी। इस प्रकार इसका क्या होगा कि एक हल होगा, एक हल होगा। क्लियर? पहला ये शर्त आपको क्लियर। दूसरी शर्त क्या है, दूसरी शर्त में कि तीनों आपस में बराबर हो जाए, यानी ए वन बटे ए टू बराबर हो जाए बी वन बटे बी टू के, और यही बराबर हो जाए सी वन बटे सी टू के, तीनों आपस में बराबर हो जाए। दो समीकरण दी हुई हो, उन समीकरण में ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे C two, A B C A क्या है मैंने आपको समझा दिया पहले ही। तो ये तीनों बराबर हो जाए तो इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में जो रेखाएं होंगी, अगर वो रेखाओं का समीकरण है तो रेखाएं एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगी, इसको हम लोग संपाती बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होती हैं, तो इनको हम लोग संपाती रेखाएं एक तरह से बोल देते हैं। क्लियर? और इस स्थिति में अगर बीजगणितीय विधि से दोनों समीकरण को हम लोग हल करें तो उसके क्या होंगे कि अनेक हल होंगे, अनेक हल होंगे। क्यों अनेक हल होंगे? क्योंकि यहाँ दोनों जो रेखाएं एक दूसरे को पता नहीं अनेक जगहों पे टच कर रही हैं, तो इसलिए उसके अनेक हल होंगे। ये पहली शर्त, ये दूसरी शर्त, और इधर तीसरी शर्त क्या है भाई साहब? तीसरी शर्त ये है कि ए वन बटे ए टू बराबर हो बी वन बटे बी टू के, मतलब ये दोनों आपस में बराबर हो, लेकिन ये दोनों बराबर ना हो कि इसके सी वन बटे सी टू के। मतलब क्या है कि अगर ए वन बटे ए टू का मान वन बटे दो है तो ये बी वन बटे बी टू का मान भी वन बटे दो हो, लेकिन सी वन बटे सी टू का मान एक बटा दो, दो ना होकर वो तीन बटे चार या कुछ अलग हो। क्लियर? तो हम लोग इस प्रकार का अगर आपके यहाँ मतलब इस प्रकार की स्थिति आ जाती है तो यहाँ पे होगा क्या कि इस प्रकार की स्थिति में अगर दो रेखाओं का हमें समीकरण दिया हो तो वो रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होगी। समानांतर होने का मतलब एक दूसरे को कभी कट नहीं करेंगी और कभी कट नहीं करेंगी तो उसका एक भी हल नहीं होगा, एक भी हल नहीं होगा। क्लियर? नहीं होगा इस स्थिति में। तो अभी जो हमने ये तीनों शर्त पढ़ी उसको मैंने दोहरा दिया। इन तीनों शर्त को आपको याद रखने की जरूरत है, आप स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हो। बाकी आपके बुक में ये शर्त पूरा का पूरा दिया हुआ है तो आप वहां से भी इसका एनालिसिस कर सकते हो, याद कर सकते हो। क्लियर? अब यहां पे आपसे कहेगा क्या एग्जाम में या आपके बुक में भी ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, बुक क्या एग्जाम्पल का फर्स्ट क्वेश्चन यही दिया हुआ है, ऐसे दे देगा x प्लस वाई या फोर वाई बराबर पांच, three x plus two y बराबर नौ। मतलब ये समीकरण एक समीकरण दो आपसे समीकरण कोई भी दे सकता है और बोलेगा कि ये समीकरण संगत है कि नहीं है, ग्राफीय विधि द्वारा जांच कीजिए। क्या ग्राफीय विधि द्वारा जांच करने को बोलेगा? अगर ऐसे नॉर्मल बोलेगा तो आप तो ए वन बटे ए टू इस पे आप जांच कर लोगे। जांच कैसे करोगे अभी मैं बताऊंगा। ग्राफीय विधि से जांच कीजिए और अगर ये संगत है तो उसको ग्राफीय विधि से हल कीजिए, ऐसे बोलेगा क्वेश्चन। तो कैसे करोगे? चलो पहले ये संगत का मतलब क्या है इसको समझ लेते हैं। संगत मीन्स संगत, संगति, साथ में रहने वाला। पहली स्थिति में दोनों रेखाएं साथ में हैं, बिल्कुल है, एक दूसरे को कट कर रही है। कट कर रही है मतलब कहीं ना कहीं ये दोनों साथ। कट करने का मतलब अब यहाँ नहीं कि मार धाड़ कर रही है तो साथ नहीं है, कहने का मतलब एक दूसरे से टच, टच संगत मीन्स यहाँ पे टच से मतलब है। यहाँ टच तो कर ही रही है, कट कर रही है तो यहाँ पे टच कर ही रही है।
तो ये हम बोल सकते हैं कि ये संगत हैं, मतलब ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू की स्थिति में रेखाएं संगत होती है, यानी एक हल की स्थिति में रेखाएं संगत होती हैं। इसमें एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप है, तो यहाँ भी भाई साथ ही हैं दोनों रेखाएं, मतलब यहाँ भी संगत हैं। ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू, यानी इस स्थिति में भी जब रेखाएं एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो या संपाती हो जिसका अनेक हल आता है, तो इस स्थिति में भी जो रेखाएं होंगी उनको हम लोग बोलेंगे कि संगत हैं। लेकिन इस स्थिति में हम लोग संगत नहीं बोलेंगे, क्योंकि रेखाएं एक दूसरे को कट ही नहीं कर रही हैं, कट ही नहीं कर रही है या एक दूसरे को छू ही नहीं रही हैं, तो वो भाई साथ कहाँ से हैं, वो तो अलग अलग हैं, तो इस स्थिति में संगत नहीं बोलते हैं। तो ये दो स्थिति में यहाँ बोल सकते हैं, कहीं आपको ये स्थिति प्राप्त हो, मतलब दो समीकरण दे दे और पूछे कि अगर ये रेखाओं का समीकरण है तो बताओ ये संगत है कि नहीं है, तो अगर एक हल आपको निकल कर आएगा या ऐसी स्थिति कुछ प्राप्त होगी तो आप कह दोगे कि संगत है। इस ऐसी स्थिति प्राप्त होगी तो भी बोल दोगे कि संगत है। अगर ऐसी स्थिति प्राप्त होती है तो बोल दोगे कि संगत नहीं है। तो ये संगत का फंडा क्लियर कि केवल एक स्थिति में संगत नहीं होता है, बाकी इन दोनों स्थितियों में संगत होता है। तो आप अब पता लगा सकते हो, ग्राफीय विधि से भी पता लगा सकते हो, हल कर भी पता लगा सकते हो। इस या सबसे अच्छा कि इससे चेक कर लो, अगर ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू का शर्त पालन हो रहा है तो संगत है, और साथ ही ये पालन शर्त हो रहा है तो रेखाओं का मतलब एक हल होगा और एक दूसरे को कट करेंगी। अगर ये स्थिति मतलब कहीं पे आ रही है तो भी संगत होगा, और इस स्थिति में रेखाएं संपाती होंगी और उसका मतलब रेखाओं के समीकरण का अनेक हल होगा, और इस स्थिति में एक भी हल नहीं होगा और न ही वो दोनों रेखाएं संगत होंगी। काम खत्म। ग्राफीय विधि से चेक करने का मतलब क्या है कि आपको ये रेखाओं को देखकर चेक करना पड़ेगा कि ग्राफ में कहीं रेखाएं एक दूसरे को कट कर रही हैं, एक जगह पे कट करेंगी तो इसका मतलब कि ये वाला शर्त है और ये वाला शर्त में संगत होती है रेखाएं, और कहीं एक दूसरे के बीच ग्राफ में ओवरलैप रेखाएं आ जाए दो, तो इससे भी आप समझ सकते हो कि भाई ये तो सेकंड वाली स्थिति होती है ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू की, तो यहाँ भी रेखाएं क्या होती हैं, संगत होती हैं। और ये स्थिति कहीं आ जाए कि ग्राफ में रेखाएं एक दूसरे को कट ही ना करे, समानांतर ऐसे निकल जाए, तो उस स्थिति में बोल सकते हो कि संगत नहीं है रेखाएं, और इस स्थिति में एक भी मतलब हल नहीं आता है। क्लियर? चलो अब हम लोग इसको इरेज करते हैं। जो भी हम लोग का कॉन्सेप्ट था इस प्रश्नावली से रिलेटेड हमने पढ़ लिया। अब एग्जाम्पल्स के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और बाकी आप आ, जो प्रश्नावली के अंदर के सवाल हैं वो आप लगाना। अभी जो एग्जाम्पल्स मैं बताऊंगा उसके आधार पे, और फिर मैं प्रश्नावली को भी सॉल्व कराऊंगा। तो यहाँ चलो अब हम लोग एग्जाम्पल्स के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। इसको मैं कर लेता हूँ इरेज। देखो कितने आसानी मेथड से इसको सॉल्व करेंगे।
सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको स्क्रीन पे शो करा देता हूं, ये आपको दिख रहा होगा। बाकी ये एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर लेना, आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगी ये एप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे चलो भाई साहब, ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। क्या क्वेश्चन है? ग्राफ ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म, पहला समीकरण क्या दिया है, x plus three y, x plus three y बराबर छः, और दूसरी समीकरण क्या दिया है, two x minus three y, two x minus three y बराबर बारह, ठीक है। हमें क्या बोलना है, क्वेश्चन में क्या बोला है कि ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म फर्स्ट और सेकंड समीकरण दे दिया है, संगत हैं, संगत हैं कि नहीं है, ये हमें बताना है। यदि ऐसा है मतलब संगत हैं तो उन्हें ग्राफ द्वारा हल कीजिए, ये क्वेश्चन पूछा है। फर्स्ट क्वेश्चन आप जाना आ, इस प्रश्नावली के मतलब exercise 3.1 के पीछे उदाहरण के क्वेश्चन में देखना, इस प्रश्नावली का मतलब उदाहरण नंबर ये क्या है, फर्स्ट है, या इस चैप्टर का भी हम लोग बोल सकते हैं कि उदाहरण फर्स्ट है। कैसे हल करेंगे इसको, इस क्वेश्चन को थोड़ा मैं हाइड कर देता हूं क्योंकि क्वेश्चन हमने लिख लिया है आ, यहाँ पे, मतलब मेन जो समीकरण है उसको हमने लिख लिया है यहाँ पे। हमें बोल रहा है कि ये जो समीकरण है इसकी आपको जांच करना है ग्राफीय विधि से कि ये संगत हैं। क्या करना है, संगत हैं, और अगर हैं तो उसे ग्राफीय विधि से हल कीजिए। कैसे करेंगे, सबसे पहले तो पता लगाना होगा कि ये संगत हैं। तो संगत हम लोग अगर शर्त ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू, अगर ये स्थिति आ जाती है तो इस स्थिति में रेखाएं क्या होती है, संगत होती है, रेखाओं का समीकरण संगत होता है। और अगर ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, ये भी शर्त हमें कहीं कहीं मिल जाती है तो ये भी संगत होता है। क्लियर, क्योंकि ये आप लोग का मतलब तिर्यक रेखाओं का शर्त होता है और ये संपाती रेखाओं का होता है। तो इस स्थिति में तो दोनों रेखाएं एक दूसरे को टच कर रही है, छू रही है, तो इस स्थिति में तो संगत है ही। लेकिन ये तो हम लोग का नॉर्मल ये मेथड हो गया, ये मतलब आ, ये फार्मूला मेथड हो गया एक तरह से बोल सकते हैं जांच करने का। हमें जांच कैसे करना है, हमें ग्राफ ग्राफीय विधि से जांच करना है, क्योंकि क्वेश्चन में अभी बोला था। तो इस स्थिति में क्या होगा कि ग्राफ बनाएंगे हम लोग, जब इन समीकरण का यूज कर कर अभी ग्राफ बनाएंगे, देखना कैसे बनाते हैं। ग्राफ बनाएंगे तो उस स्थिति में क्या होगा कि ये दोनों रेखा मतलब ग्राफ में दो रेखाएं एक दूसरे को ऐसे टच करेंगी एक बार या एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगी, तो हम बोल सकते हैं कि दोनों रेखाएं संगत हैं। और जहां टच कर दें वही क्या होगा, उसका हल होगा। आप कहोगे कि इस स्थिति में, तो इस स्थिति में तो अनेक हल हो जाएंगे, ज्यादा आपको इस यही स्थिति देखने को मिलती है। तो चलो हम लोग ग्राफ बनाते हैं, और अगर कहीं समानांतर आ जाए, कहीं ऐसे मतलब ग्राफ में, तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये संपात मतलब संगत नहीं है, और संगत नहीं है तो उसका हल ही नहीं निकलेगा, क्योंकि वो थर्ड वाली स्थिति होती है। तो चलो अब इसका हम लोग यूज कर कर ग्राफ बनाते हैं। यहाँ मैं यूज इस सबको इरेज कर लेता हूँ। यहाँ पे यहाँ एक बार मैं समीकरण को लिख लेता हूँ ऊपर, x प्लस थ्री वाई दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, हाँ, x प्लस थ्री वाई बराबर छः और two x minus three y, two x minus three y बराबर बारह। ये समीकरण एक है, ये समीकरण दो है। यहाँ पे आपको ध्यान देने की अब बेहद जरूरत है इस क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन निश्चित है, एक क्वेश्चन ऐसा आप लोग के एग्जाम में बनेगा ही बनेगा। एक बार क्वेश्चन को मैं और शो कर देता हूं जिससे हम लोग पढ़ भी ले। ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म x प्लस थ्री वाई बराबर छः और two x minus three y, two x minus three y संगत हैं। यदि ऐसा है तो उन्हें ग्राफ द्वारा हल कीजिए। ठीक है, चलो इसको हम लोग हल करते हैं। सबसे पहले तो चेक करेंगे ये संगत है कि नहीं है, लेकिन ग्राफी विधि से चेक करेंगे। तो इसको ग्राफ कैसे इससे हम लोग बनाएंगे, तो देखो इससे हम लोग सबसे पहले निर्देशांक ज्ञात करेंगे। तो कैसे करेंगे, इसके लिए हम लोग एक साड़ी, दो साड़ी बनाएंगे। इधर हम लिख देंगे सा, सारणी ऐसे। तो यहाँ पे हल दिख रहा है ना आपको, हाँ, इधर मतलब साइड में आप हल लिख दोगे, उसके बाद लिखोगे सारणी और सारणी। चलो इधर थोड़ा मैं लिखता हूँ, इधर आप लोग लिख दो हल, ठीक है, और यहाँ से आप इसको हल करना शुरू करो। यहाँ पे आप सारणी बनाओगे, सारणी, और दो ठे आपको सारणी बनानी है, एक इस समीकरण की, एक इस समीकरण की, दोनों समीकरण की एक एक सारणी बनानी है। तो फर्स्ट समीकरण की मैं सारणी बनाता हूं यहाँ पे, इधर ही बनाया जाता है ज्यादातर, अच्छा रहेगा थोड़ा इससे इधर। यहाँ पे एक सारणी मैं बना देता हूं, ये क्लियर, ऐसे आप बनाना। ये हो गया आपका कुछ इस प्रकार। ये यहाँ पे x रख देना है, यहाँ पे y रख देना। अब पहले समीकरण के अनुसार देखो कैसे हल करते हैं, यही आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। कैसे हल करते हैं, x है यहाँ पे, x बराबर ये x का खाना है और ये दोनों y का खाना है, तो x बराबर मैं यहाँ पे जीरो रखता हूँ। पहले समीकरण में अगर हम लोग x बराबर जीरो रखते हैं तो यहाँ पे x बराबर मैं जीरो रखूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, थ्री वाई बराबर छः बचेगा, तो y बराबर ये तीन उधर जाएगा तो तीन छः बट्टे तीन हो जाएगा, यानी तीन दूना छः, यानी y का मान दो हो जाएगा। मतलब मैंने अपने आप से मान लिया कि x का मान जीरो है, क्लियर, और x का मान जीरो है तो y का मान क्या हो जाएगा, अब इस समीकरण में x का मान जीरो यहाँ पे रखेंगे और इसको हल करेंगे तो यहाँ से y का मान निकल जाएगा, वो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब फिर हम लोग क्या करेंगे, कि y बराबर यहाँ पे हम लोग जीरो रखेंगे। तो y बराबर मैंने यहाँ पे जीरो रखा, तो इस समीकरण में चलो अब y बराबर जीरो रखते हैं तो थ्री और गुणे थ्री वाई है मतलब तीन गुणे वाई है तो तीन गुणे जीरो बराबर यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो x का मान क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे छः हो जाएगा। यहाँ पे x का मान छः आ गया। तो यहाँ पे हमें दो निर्देशांक मिल गए, जीरो दो छः जीरो, दो निर्देशांक मिल गए किसी रेखा का, जीरो दो छः जीरो। जैसे ये कोई रेखा है, ठीक है, तो यहाँ पे पहला यहाँ पे निर्देशांक जीरो कमा दो और दूसरा यहाँ पे निर्देशांक छः कमा जीरो, ऐसा मिल गया। क्लियर। इसका हम लोग यूज कर कर और इसके द्वारा हम लोग क्या ऐसा मतलब निर्देशांक बिंदु प्राप्त करेंगे और उसके थ्रू हम लोग अभी ग्राफ खींचेंगे। तो चलो यहाँ पे अभी थोड़ा इसको मैं इरेज कर लेता हूँ। दूसरा हम लोग यहीं पे बना, आप आप अपना, आपकी कॉपी चौड़ी होती है या परीक्षा की कॉपी चौड़ी मिलती है ना, तो आप यहीं पे ऐसे बनाना, लेकिन मैं यहाँ पे बना लेता हूँ क्योंकि उधर हम लोग ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ यहीं पे मैं बना लेता हूँ एक सारणी यहाँ पे दूसरी समीकरण के लिए, ठीक है। हाँ दिख रहा है, ऐसे आप लोग बना लो ऐसे खाना। क्लियर। यहाँ पे x और ये y। अब देखो ये दूसरी समीकरण से अब हम लोग चीजें दिखेंगे। पहली समीकरण से हमने ये दो निर्देशांक प्राप्त कर लिया, अब इससे हम लोग प्राप्त करेंगे। अब x बराबर फिर यहाँ मैं जीरो रखता हूं, अगर x बराबर यहाँ पे मैं जीरो रखता हूं तो दो गुणे जीरो बराबर ये तो आपका जीरो हो जाएगा, माइनस थ्री वाई बराबर बारह है, माइनस थ्री वाई बराबर बारह आपका बचेगा। क्लियर। तो यहाँ से y बराबर क्या हो जाएगा, ये माइनस दोनों तरफ माइनस से गुणा करेंगे तो ये माइनस माइनस इधर ये प्लस हो जाएगा और उधर माइनस हो जाएगा, यानी माइनस बारह आपका बटे वो क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। Y बराबर आप लोग का तीन चौका बारह, वो आपका चार हो जाएगा। Y का मान यहाँ पे चार हो जाएगा। आप हल कर कर देखना, x बराबर आप जीरो रखे, ये तो अपने मन से एक बार मान लिया, x बराबर आपने जीरो रखा और तो x का मान इस समीकरण इसमें रखेंगे तो यहाँ पे दो गुणे zero zero minus three y बराबर बारह, तो y बराबर तीन चौका बारह और माइनस उधर ही चला जाएगा तो माइनस चार होगा, माफ करना माइनस चार, यहाँ पे माइनस चार। क्लियर। अब हम लोग y बराबर जीरो रखते हैं, यहाँ y बराबर मैं जीरो रख रहा हूँ, ये पहला क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा इस पे मैं टाइम ले रहा हूँ, ठीक है। बाकी अगले क्वेश्चन पे हम लोग तेजी से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ y बराबर हम लोग का जीरो हो गया, y बराबर जीरो रखा तो इस समीकरण में हम लोग y की जगह पे जीरो रखते हैं, यानी तीन गुणे जीरो, तो इसका मान पूरा पूरा जीरो, तो टू एक्स बराबर बारह, तो x बराबर ये दो उधर जाएगा तो दो छह का बारह छह हो जाएगा, x का मान छह हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ से देखो, यहाँ से भी हमें दो निर्देशांक मिल गए, जीरो माइनस चार और छह जीरो। क्लियर। अब देखो इससे हम लोग ग्राफ का निर्माण करते हैं। ग्राफ का निर्माण कैसे करेंगे, शुरू में ही मैंने आपको ग्राफ के बारे में एकदम अच्छे से समझा दिया, इसलिए आशा करता हूं कि आपको परेशानी नहीं होगी। तो चलो यहाँ पे मैं ग्राफ खींच लेता हूं।
यहाँ पे मैं खींच लेता हूँ ग्राफ। यार इसको मिटका मिटा दूं क्या, नहीं चलो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे मैं बना लेता हूँ, चलो कोई दिक्कत नहीं। ये हम लोग का मूल बिंदु इसको बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग का x और y दोनों जीरो जीरो होता है। अब देखो हमें यहाँ पे देखो पहला निर्देशांक क्या है, आप ध्यान देना, पहले समीकरण के अनुसार जीरो कामा दो और उसके बाद क्या है छह कामा जीरो। इससे हमें एक रेखा खींचनी है और दूसरी समीकरण के अनुसार हमें क्या प्राप्त हुआ, जीरो कामा माइनस चार, जीरो कामा माइनस चार और छः जीरो, छः जीरो। इसका यूज कर कर हमें एक रेखा खींचना है। तो सबसे पहले इसका हम लोग ये देखते हैं कि ये बिंदु कहाँ आएगा। ये बिंदु जीरो दो, जीरो और दो यानी एक्स जीरो वाई दो यानी धनात्मक। वाई धनात्मक कहाँ होता है, ऊपर की तरफ होता है। यहाँ थोड़ा ऐसे कर लेते हैं, ये छः है मैक्सिमम तो छः होगा, एक दो तीन चार पाँच छः। इधर मैं छः खींच लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। ये आपका वाई एक्सिस हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है। ये आपका इधर, ये एक ही बार मैं लिख देता हूँ, बार बार यहाँ प्लस वन प्लस टू ऐसे नहीं लिखता हूँ। ये धनात्मक होगा, ये आपका क्या होगा, ऋणात्मक होगा, ये ऊपर की तरफ धनात्मक होगा, नीचे की तरफ ये वाई एक्सिस आपका ऋणात्मक होगा। क्लियर। चलो अब देखो यहाँ पे ध्यान देना, जीरो दो यानी हम लोग का एक्स जीरो हो और वाई हम लोग का दो हो, तो वाई दो, वाई हम लोग का प्लस यानी इधर, यानी यहाँ पे देखो इस बिंदु पे क्या होगा, जीरो कमा दो होगा। सॉरी ये तो एक्स एक्सिस है ना, वाई इधर ऊपर इस बिंदु पे, इस बिंदु पे जीरो कमा दो आएगा। कैसे, क्योंकि यहाँ एक्स तो यहाँ है ही नहीं, है ही नहीं इधर, तो एक्स जीरो और दो तो एक दो, दो धनात्मक है तो इसलिए हमने ऊपर ले लिया, क्योंकि यहाँ वाई एक्सिस नीचे भी होता है, ये पूरा वाई एक्सिस होता है तो ये नीचे निगेटिव होता है, लेकिन वाई क्या है, धनात्मक है, इसलिए हमने ऊपर लिया। छः जीरो यानी एक्स क्या होगा आपका छः और वाई आपका जीरो, तो एक्स छः यानी पॉजिटिव इधर होता है, इधर निगेटिव होता है एक्स, तो इधर लेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे इस बिंदु पे, ये बिंदु क्या होगा छः कमा जीरो होगा। इस बिंदु पे वाई, वाई है ही नहीं, जीरो होगा, क्योंकि वाई यहाँ नीचे होता है कि तो ऊपर जाता है, और यहाँ पे इसके सीध में इधर या इधर वाई जीरो होता है, तो यहाँ वाई यहाँ पे जीरो होगा और एक्स तो भाई एक दो तीन चार पाँच छः होगा यहाँ पे, तो छः कमा जीरो ये हो गया। तो इसको हम लोग मिला देते हैं।
ऐसा हम लोग मिला देते हैं। क्लियर? आपको एकदम अच्छे से, मतलब अगर आप एग्जाम में करते हो ना तो आपको अच्छे से ये एक दो तीन, ये मैंने जो रेखा खींचा, जैसे यहाँ पे ये एक, ये दो, ये तीन, तो ये दोनों के बीच की दूरियां मतलब समान होनी चाहिए। आपको अच्छे से एकदम इंची से अच्छे से ये चीजें खींचना पड़ेगा। क्लियर? क्योंकि ग्राफ कॉपी तो आपको एग्जाम में मिलेगी नहीं, अगर क्वेश्चन आता है तो वो आपको अपने इंची से ही एज अ ग्राफ टाइप का इसको बनाना पड़ेगा। तो हमने समीकरण वन का यूज कर कर दो हमने क्या निकाला, दो निर्देशांक निकाला, मतलब एक रेखा का हमने निर्देशांक निकाला, उस, उस निर्देशांक का यूज कर हमने यहाँ पे ये रेखा खींच डाली। अब समीकरण दो से हमें जो निर्देशांक प्राप्त हुआ है इसकी हम लोग रेखा खींचते हैं। इसकी रेखा खींचेंगे तो यहाँ पे ध्यान देना जीरो माइनस चार, मतलब हम लोग का एक्स जीरो वाई माइनस चार, तो वाई, वाई नीचे निगेटिव होता है और कितना माइनस चार, तो एक दो तीन चार, यानी यहाँ पे, यहाँ पे जो बिंदु होगा वो क्या होगा, वो होगा आपका जीरो कामा माइनस चार, क्योंकि यहाँ पे x तो भाई नीचे या ऊपर वो तो हमेशा वो जीरो ही रहेगा, क्योंकि x तो इधर बढ़ता है या इधर बढ़ता है, तो यहाँ पे x आपका जीरो और y एक दो तीन चार, और चार कैसा निगेटिव, क्योंकि नीचे y का चिन्ह निगेटिव होता है, ऊपर मतलब पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता है। तो ये बिंदु जीरो कामा माइनस चार हो गया। छः कामा जीरो, छः कामा जीरो बिंदु कहाँ है भाई, छः कामा जीरो ऊपर वाला ही छः कामा जीरो उसी के बराबर है, तो वो बिंदु यहीं पे होगा छः कामा जीरो, यहीं पे होगा छः कामा जीरो समीकरण दो के अनुसार भी। तो अब इससे हम लोग क्या करेंगे कि ऐसे मिला देंगे ये वाला बिंदु। तो यहाँ पे आपने देखा जो ये दोनों रेखाएं हैं एक दूसरे को कट कर रही हैं इस बिंदु पे, और कट कर रही हैं तो ये कौन सी स्थिति आती है, ये तो संगत वाली स्थिति आती है, दोनों रेखाएं एक दूसरे के साथ हैं, साथ हैं मतलब एक दूसरे को कहीं ना कहीं मतलब मिल रही हैं। तो हम लोग शर्त क्वेश्चन में क्या बोला था कि ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि रेखाएं संगत हैं, तो आप लोग यहाँ लिख दोगे नीचे कि चूंकि रेखाएं एक दूसरे को कट कर रही हैं इसलिए दोनों रेखाएं संगत है, या सीधे सीधे आप लोग लिख सकते हो ये भी कि रेखाएं संगत हैं। तो बोला था कि अगर संगत है तो उसको हल कीजिए, उसका हल निकालिए। तो उसका हल क्या होगा, वो उसका चूंकि रेखाएं छह कामा जीरो पे कट कर रही हैं, आप लोग नीचे ऐसे लिख दोगे, आप ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, लिखोगे नीचे ये ग्राफ बनाने के बाद नीचे आप लोग लिखोगे कि रेखाएं संगत हैं। चूंकि रेखाएं बिंदु छह कामा जीरो पे कट एक दूसरे को कट कर रही हैं इसलिए इसका हल छह और जीरो होगा, अतः x बराबर छह, क्योंकि ये आगे वाला छह होता है और पीछे वाला y होता है, अतः x बराबर छह और y बराबर जीरो होगा और यही आंसर हो जाएगा, यानी x का मान छह होगा y का मान जीरो होगा। आप इस समीकरण को ऐसे भी हल कर कर नॉर्मल तरीके से देखना, x का मान छह आएगा और y का मान जीरो आएगा। हल कर कर भी दिखा देता हूं, बाकी बस यही विधि है इसको सॉल्व करने की, बहुत बड़ी विधि नहीं है। इसको मैंने लंबा खींचा क्योंकि पहला क्वेश्चन था इसलिए आपको अच्छे से समझाना था। क्लियर?
चलो तो इसको मैं इरेज कर लेता हूं और इसको हल कर कर भी मैं यहाँ समझा देता हूं। चलो इसको इसको आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लो, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट आप ले लो और इसको आप लोग समझते रहना। यहाँ नीचे मैंने बताया कि आपको क्या लिखना है, आप लिख लो। आ, मैं बोल देता हूँ। यहाँ नीचे आपको थोड़ा स्टेटमेंट लिखना होगा, क्या लिखोगे, रेखाएं संगत हैं। संगत का भी स्टेटमेंट दे, दे सकते हो क्योंकि एक दूसरे को कट कर रही हैं, कि तो कट करे कि तो एक दूसरे के बीच ऊपर ऊपर ओवरलैप हो तो वो संगत होगी, क्योंकि संगत क्या होता है मैंने अभी आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। तो यहाँ पे नीचे लिख दोगे कि रेखाएं संगत हैं। अब संगत है तो हमें हल करना है, इसको हल कैसे, तो हल तो हो ही गया है, ये छः और जीरो एक्स और वाई के मान होंगे। तो आप लोग नीचे लिख दोगे कि रेखाएं संगत हैं, क्योंकि रेखाएं एक दूसरे को छह कामा जीरो पे कट कर रही हैं या काट रही हैं, इसलिए इसका हल या इस समीकरण का हल छह कामा जीरो होगा, अर्थात एक्स एक्स का मान छह और वाई का मान जीरो होगा। ठीक है, एक्स का मान छह वाई का मान जीरो होगा। आ, और चूंकि इस स्थिति में आप जानते हो कि इस स्थिति में केवल एक ही हल निकलता है जब रेखाएं एक दूसरे को एक बार कट करती हैं, यानी अगर शर्त देखें ए वन बटा ए टू वाला तो उसमें ए वन बटे A two equal to not B one बटे बी टू वाली स्थिति ये है। क्लियर, इसको हल कर कर भी हम लोग चेक कर लेते हैं। देखो इसको हल कर कर भी मैं चेक कर लेता हूँ, इनको मैं इरेज कर लेता हूँ। बाकी आप स्क्रीनशॉट ले लिए हो अच्छी बात है, या अभी तक नहीं लिए हो तो पीछे वीडियो को बैक कर कर स्क्रीनशॉट ले लेना। इसको देखो हल करते हैं, देखो कितना आसान है। ये three y minus three y plus और माइनस ये कट जाएगा, क्लियर। एक्स टू एक्स जुड़कर थ्री एक्स हो जाएगा, बराबर बारह छः ये अट्ठारह हो जाएगा, तो x बराबर ये तीन गुणे x है, उधर तीन जाएगा तो बट्टे में होगा अठारह बट्टे तीन यानी तीन छः अठारह, x का मान आपका छः आ गया। अब y का मान ज्ञात करना है तो x का मान आप समीकरण एक या दो में रखकर y का मान ज्ञात कर सकते हो। तो समीकरण एक में रख लेते हैं, समीकरण एक है x प्लस थ्री वाई बराबर छः। अब देखो x का मान यहाँ पे हमने छः निकाला है तो x के जगह पे मैंने छः रख लिया, प्लस ये थ्री वाई है तो थ्री वाई और बराबर ये छः है तो छः, तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा थ्री वाई बराबर क्या हो जाएगा ये छः और इधर ये छः प्लस है उधर जाएगा तो माइनस, तो माइनस छः, ये कट कर छः में छः जाएगा जीरो, यानी थ्री वाई बराबर आपका जीरो हो गया। अब थ्री वाई बराबर जीरो हो गया, ये तीन गुणे वाई है, तीन उधर जाएगा तो जीरो बटा तीन यानी जीरो, यानी वाई का मान आपका क्या आ गया जीरो आ गया। आपने देखा एक्स का मान छः वाई का मान आ, सो, हाँ एक्स का मान छः वाई का मान जीरो, और यहाँ हमने एक्स का मान छः और वाई का मान जीरो ये निकाला भी था ग्राफी विधि से हल कर कर। तो आप आप लोग देखे ऐसे नॉर्मल ऐसे हम लोगों ने हल कर लिया और ग्राफी विधि से भी हल कर लिया इस क्वेश्चन को। तो अभी आपको ग्राफी विधि पे ही फोकस करना है, ग्राफी विधि से ही हल करना है, क्योंकि आपके एग्जाम में डायरेक्टली जो अभी ये क्वेश्चन मैं इसको इरेज कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। अभी जो ये उदाहरण नंबर फर्स्ट था ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, अगर ग्राफी विधि से हल करने को पूछता है तो। एक मिनट।
चलो यहाँ पे देखो स्क्रीन पे क्वेश्चन मैं आपको शो करा देता हूँ। देखो ये क्वेश्चन, ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म x प्लस थ्री वाई बराबर छः, टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर बारह संगत है। यदि ऐसा है तो इन्हें ग्राफी विधि से हल कीजिए, ग्राफ द्वारा हल कीजिए। ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोग के एग्जाम में, तो इसलिए आपको ग्राफ वाले पे अभी ज्यादा फोकस करना है, नॉर्मल विधि से सॉल्व करना। आ, जैसे ये एलिमिनेट कर कर इसको तो हम आगे समझेंगे ही समझेंगे, क्योंकि आगे हमें प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि पे बहुत ज्यादा फोकस करना है। क्लियर? तो चलो अभी आप केवल ग्राफी विधि से फोकस करो। अब आगे हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। उदाहरण नंबर टू का क्वेश्चन। उदाहरण नंबर टू क्या है आप स्क्रीन पे देख सकते हो। इसको मैं इरेज कर सकता हूं, तब तक आप क्वेश्चन पढ़ते रहो। उदाहरण नंबर टू है कि ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म का हल नहीं है, अद्वितीय, अद्वितीय मीन्स एक, अथवा अपरिमित रूप से अनेक हल है। मतलब कहने का मतलब है कि जो ये दो समीकरण दी हुई है इनकी आपको जांच करना है कि इसका एक हल है कि नहीं। समीकरण युग्म का पहला है कि हल नहीं है कि एक हल है कि अनेक हल है, ये जांच करना है। कैसे जांच करेंगे? ग्राफी विधि से जांच करना है। तो ग्राफी विधि से जांच करने के लिए सबसे पहले तो हम लोग सारणी बनाएंगे और ग्राफ खींचेंगे। तो उसके लिए चूंकि पहले देखो नीचे वाली समीकरण थोड़ा बट्टे रूप में है, जैसे थ्री एक्स थ्री एक्स माइनस चौबीस बट्टे क्या पांच वाई लिखा गया है, तो ये थोड़ा पांच को हम हटाते हैं क्योंकि इसको सॉल्व करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो इस बट्टे वाले को कैसे भी हम लोग कट कर कर बट्टा हटाते हैं नीचे से, और उसके बाद हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पे यहाँ पे हम लोग की फर्स्ट समीकरण मैं लिख देता हूँ। हम लोग का क्या है, पहली समीकरण है पांच एक्स माइनस आठ वाई प्लस वन बराबर जीरो। इसमें क्या है, ये ए वन है, ये ए वन है, ये बी वन है, ये सी वन है। ये तो आप समझते हो ना। चलो अब देखो समीकरण दो में, समीकरण दो क्या है, थ्री एक्स माइनस चौबीस बटे पांच वाई प्लस थ्री बटे पांच बराबर जीरो। देखो किसी तरह हमें इस बट्टे पांच को हटाना है, क्योंकि ऐसे बट्टे में रहेगा तो उस समीकरण को सॉल्व करना कठिन हो जाता है। तो इसको हम लोग, ये समीकरण एक है और ये समीकरण हम लोग की दो है।
यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हल। हल कैसे करेंगे, सीधे ऐसे ही करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, इस समीकरण दो में हम लोग क्या करेंगे, इस पांच को हटाने के लिए ऊपर पांच से गुणा करेंगे, सब सब में पांच से, इधर भी सब में हम लोग गुणा करेंगे, इससे समीकरण पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे एक बटे दो है प्लस एक बटे दो है, इन दोनों को जोड़ना है, तो इसमें हमने पांच से गुणा कर दिया, इसमें भी हमने पांच से गुणा कर दिया, तो इनके जोड़ पे फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे हम लोग एक बटे एक जोड़े या पांच को दोनों में गुणा कर कर जोड़े, आंसर वही आएगा। तो उसी प्रकार इसमें, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, सब में हम लोग क्या करेंगे कि ऊपर पांच से गुणा करेंगे। ऊपर पांच से गुणा मैं क्यों कर रहा हूं, क्योंकि यहाँ पांच से गुणा होगा तो ये पांच पांच ये कट जाएगा। क्लियर है? तो चलो अब देखो ऊपर देखो, यहाँ तीन है, तीन है और यहाँ चौबीस है, अगर तो ये तीन से कट जाएगा तो तीन एकम तीन, यही तो है ना क्वेश्चन, पांच एक्स माइनस आठ वाई प्लस वन। भाई मुझे डाउट हो रहा है क्योंकि एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन नंबर दो, पाँच एक्स, हाँ ठीक तो है यार, यही तो है। हम्म ठीक है, यही है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है, यही है। चलो चलो तो यहाँ हम लोग गुणा करते हैं, इसमें हम लोग थ्री एक्स में जब हम लोग गुणा करेंगे पांच बटे तीन से, यहाँ पे हम लोग लिख देंगे इस समीकरण सेकेंड में पांच बटे तीन से गुणा करने पे, पांच बटे तीन से मैं गुणा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि पांच से हम लोग, यहाँ पांच है, पांच से हम लोग ऊपर पांच को ऊपर इसलिए रख रहा हूं कि ये पांच कट जाए, और तीन से, चूंकि तीन से ये भी कट जा रहा है, ये भी कट जा रहा है, ये भी कट जा रहा है, इसलिए मैंने तीन भी नीचे रख लिया है। तो पांच बटे तीन से गुणा करने पे, अब गुणा करेंगे पांच बटे तीन से इसमें गुणा करेंगे, यानी थ्री एक्स, यहाँ इसको मैं थोड़ा हाइड कर देता हूं, देखो थ्री एक्स गुणे थ्री एक्स में जब हम पांच बटे तीन से गुणा करेंगे तो ये हम लोग का क्या बचेगा, पांच एक्स बचेगा। तो यहाँ पे हम लोग का पांच एक्स हो गया, और ये माइनस है तो माइनस चौबीस बटे पांच वाई। अब देखो चौबीस बटे पांच वाई में जब हम लोग गुणा करेंगे, चौबीस बटे पांच वाई में हम लोग गुणा करेंगे किससे, पांच बटे तीन से, पांच बटे तीन से, तो ये तीन वाले चौबीस आठ हो गया और पांच से पांच कट गया, यानी आठ वाई, ठीक है, ये आठ वाई आ गया, और ये प्लस है तो प्लस, और तीन बटे पांच में गुणा करेंगे पांच बटे तीन से तो ये कट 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 पीट कर एक बचेगा, तो ये बराबर जीरो, ये आपका समीकरण दो हुआ। तो यहाँ पे देखो समीकरण एक पांच एक्स माइनस आठ वाई प्लस वन बराबर जीरो और पांच एक्स माइनस आठ वाई प्लस वन बराबर जीरो, ये तो दोनों समीकरण एक ही हैं भाई साहब, दोनों समीकरण एक ही हैं, तो इसको हल करोगे तो फिर तो ये मतलब एक ही मान देगा, ठीक है। यहाँ देखो क्लियर, यहाँ पे साफ साफ आपको उदाहरण में भी लिखा है, परंतु यह वही है जो समीकरण एक अतः समीकरण एक और दो में लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, हल हो गया। हमें ग्राफ भी बनाने की कोई जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, क्योंकि दोनों समीकरण एक ही हैं। इसको हल करोगे तो भाई इसमें तो इस स्थिति में तो ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू तीनों आपस में बराबर आएंगे। मतलब ऐसे ऐसे हम लोग ऐसे ही अपने माइंड में जांच कर लेंगे। तो ग्राफी विधि से भी हल करेंगे तो देखेंगे तो वो संपाती आएंगी रेखाएं, तो इसको हल करने की कोई जरूरत ही नहीं है कि वही दोनों समीकरण एक ही है। तो यहाँ नीचे आप एक स्टेटमेंट दो, दे दोगे कि चूंकि समीकरण एक और समीकरण दो दोनों आपस में बराबर है, इसलिए ये दोनों समीकरण आपस में संपाती होंगी, इसलिए इसके अनेक हल होंगे। बस इतना यहाँ पे नीचे आपको स्टेटमेंट दे देना है, काम खत्म, ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ठीक है, तो ये आप लोग का क्वेश्चन नंबर सेकंड था ना। अब चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड के, हाँ ये सेकंड था, इसको इरेज कर लेता हूँ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं और उसके बाद आप लोग की प्रश्नावली स्टार्ट होगी। तो यहाँ पहला क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्ड कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग थोड़ा प्रश्नावली का बस एनालिसिस कर लेंगे, प्रश्नावली को सॉल्व अगले वीडियो में करेंगे। यहाँ पे आगे मैं चलता हूँ क्वेश्चन नंबर तीन पे, सो हो जाए यार। चलो ये हम लोग का क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या बोला गया है, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है। चंपा एक सेल में कुछ पैंट और स्कर्ट खरीदने गई। एक मिनट, देखो क्वेश्चन है कि चंपा एक सेल में कुछ पैंट और स्कर्ट खरीदने गई। जब उसकी सहेलियों ने पूछा कि प्रत्येक के कितने नग खरीदे तो उसने उत्तर दिया स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या की दो गुनी से दो कम है। स्कर्ट की संख्या खरीदी गई, ओके दो बार बोल रही है, पैंटों की संख्या की चार गुनी से चार कम है। सहेलियों की यह जानने की सहायता कीजिए कि चंपा ने कितनी पैंट और कितनी स्कर्ट खरीदी। चलो ठीक है, इसको हम नॉर्मल तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन इसको हम लोग सॉल्व करेंगे ग्राफीय विधि से। किस विधि से? ग्राफीय विधि से, क्योंकि ग्राफीय विधि फोकस किया जा रहा है यहाँ। इसको ये जो स्टेटमेंट है ना, इसका यूज कर कर सबसे पहले हम लोग दो समीकरण बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे हल, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे हल, और हल में क्या करेंगे, ये जो बोल रही है उसी से हम लोग समीकरण बनाते हैं। चंपा एक सेल के कुछ पैंट और स्कर्ट खरीदने गई, तो कुछ पैंट और कुछ, अंत में क्वेश्चन क्या पूछा, ज्ञात कीजिए कि चंपा ने कितनी पैंट और कितनी स्कर्ट खरीदी। तो मान लेंगे यहाँ पे, माना माना कि चंपा ने एक्स, पहले क्या बोला है पैंट, तो पहले पैंट लिख, एक्स पैंट और और वाई स्कर्ट खरीदी, स्कर्ट खरीदी, ठीक है, ये हम लोगों ने मान लिया। तब हम लोग लिखेंगे यहाँ के प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार देखो आगे क्या बोला जा रहा है कि चंपा एक सेल में कुछ पैंट और स्कर्ट खरीदने गई। जब उसकी सहेलियों ने पूछा कि प्रत्येक के कितने नग खरीदे, प्रत्येक के कितने नग खरीदे मतलब कितने तूने पैंट खरीदे और कितने स्कर्ट खरीदे, तो उसने उत्तर क्या दिया, स्कर्ट की जो संख्या खरीदी, स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या से दो गुनी से दो कम है। ओके, स्कर्ट की संख्या, स्कर्ट हमने क्या माना है, वाई माना है। तो उसने बोला, पहले पहले बोला कि स्कर्ट की जो संख्या है, स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या, यानी खरीदी गई पैंट कितने हैं, एक्स, खरीदी गई पैंटों की संख्या के दो गुने से दो कम है, यानी इसके दो गुने से दो कम, यानी माइनस दो, ये बराबर हो जाएगा। ये क्या डिनोट करता है, ये डिनोट करता है, अगर y डिनोट करता है स्कर्ट और x डिनोट करता है पैंट, तो ये इस चीज को डिनोट करता है कि जो मतलब स्कर्ट की संख्या है वो पैंटों की संख्या की दो गुनी से दो कम है। किसकी संख्या, स्कर्ट की संख्या, इसलिए ये बराबर का चिन्ह है। तो ये पहली स्थिति में कुछ इस प्रकार वो स्टेटमेंट देती है। फिर एक बार और स्टेटमेंट देती है दूसरी बार, दूसरी बार क्या बोलती है आप ध्यान देना, दो गुनी से कम है। उसके बाद उसके बाद बोलती है कि स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या की चार गुनी से चार कम है। फिर एक बार और बोलती है कि जो स्कर्ट की जो संख्या है वो खरीदी गई पैंटों की संख्या, यानी खरीदी गई पैंट मान लो एक्स है, तो इनके चार गुने से चार कम है, किसकी, स्कर्ट की संख्या, तो ये एक बराबर। और इस प्रकार इन उसके दो स्टेटमेंट से हमने ये दो समीकरण बना लिया। अब इन दो समीकरण का यूज कर कर हम लोग क्या करेंगे कि मतलब ग्राफीय विधि से इसका सिंपल हल करेंगे। चलो हम लोग इसका हल करते हैं। मैं क्वेश्चन को छिपा लेता हूं यहाँ पे क्योंकि हमें हल करना है। क्वेश्चन मैं लिख लेता हूं ऊपर, हमने जो समीकरण बनाया पहला y बराबर हमने क्या बनाया, two x minus two, two x minus two, और फिर हम लोग y बराबर four x minus four, y बराबर हमने बनाया four x minus four, four x minus four, two x minus two और फोर एक्स माइनस फोर, ठीक है। चलो अब हम लोग इसका यूज कर कर एक बार देख लेता हूं मैं क्वेश्चन, आ, यही तो है ना, हाँ। चलो स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या की दो गुनी से दो कम है, स्कर्ट की संख्या खरीदी गई पैंटों की संख्या की चार गुनी से चार कम है, यानी y बराबर two x minus two, y बराबर फोर एक्स माइनस फोर, ठीक। चलो भाई साहब अब इस समीकरण का यूज कर कर इसको हम लोग ग्राफीय विधि से हल करते हैं। नॉर्मल तो हम लोग हल कर ही सकते हैं नॉर्मल तरीके से, जैसे नॉर्मल तरीके से चलो इसको हल कर देता हूं, उसके बाद हम लोग ग्राफीय विधि से हल करेंगे।
जैसा अगर नॉर्मल तरीके से हल करें तो ये हम लोग का समीकरण एक है, ये हम लोग का समीकरण दो है। समीकरण एक में हम लोग का y बराबर टू एक्स माइनस टू दी है, तो हम लोग y समीकरण एक से y का मान समीकरण दो में रखेंगे तो y की जगह जब हम लोग टू एक्स माइनस दो रखेंगे ये बराबर होगा फोर एक्स माइनस फोर के। हमने यहाँ क्या किया, y बराबर फोर एक्स माइनस फोर है और y का मान पहले से दे रखा है टू एक्स माइनस टू है, तो समीकरण एक से y का मान समीकरण दो में रख लिया, यानी y की जगह टू एक्स माइनस टू रख लिया। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो सॉल्व कर कर सिंपल x का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो देखो ये टू एक्स और ये फोर एक्स है, तो ये माइनस दो और चार माइनस इधर आएगा तो प्लस चार हो जाएगा, और ये फोर एक्स है, ये टू एक्स उधर जाएगा तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, तो इधर आप देखो दो हो जाएगा, दो बचेगा, और इधर आप लोग का फोर एक्स में से टू एक्स आ जाएगा, टू एक्स बचेगा आपका, यानी एक्स बराबर वो कट कर कट पीट कर एक्स का मान आपका एक आएगा। एक्स का मान आपका एक आ गया। अब एक्स का मान यहाँ समीकरण एक या समीकरण दो किसी में भी रख लो, यहाँ पे रख लेते हैं, तो एक्स का मान यहाँ पे रखेंगे तो देखो दो गुणे यहाँ x का मान एक है तो एक और ये माइनस दो, यानी दो माइनस दो, तो y का मान आपका जीरो आ जाएगा। यानी यहाँ से हमने नॉर्मल तरीके से हल कर कर इसका मान ज्ञात कर लिया। नॉर्मल तरीके से हमने हल किया तो x का मान कितना आया, एक आया, और y का मान आपका जीरो आया। ठीक है, चलो तो एक, लेकिन ऐसे आपको हल नहीं करना है इसको। चलो मतलब आपके एग्जाम में आए तो इसमें कोई स्पेसिफिक मेथड नहीं बोला है आपके आ, जो अभी ये सवाल स्क्रीन पे अभी दिखा था आपको, आ, या उदाहरण में ये जो सवाल था इसमें कोई स्पेसिफिक मेथड नहीं बोला है, तो आप एग्जाम में किसी भी मेथड से कर सकते हो, ग्राफी विधि से भी या ये नॉर्मल तरीके से भी। क्योंकि ग्राफी विधि से कोई भी हल नहीं करता है, जब ग्राफी विधि बोलता ही है तभी लोग ग्राफी विधि से हल करते हैं। तो आपके एग्जाम में आ जाए तो ऐसे ये नॉर्मल तरीके से कर लेना, और चूंकि ग्राफीय विधि से बोलता है तो ग्राफी विधि से आप हल करना। तो चलो यहाँ ग्राफी विधि मैं सिखा रहा हूँ तो इसको ग्राफी विधि से हल कर कर हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ इस चीज को मैं कर देता हूँ इरेज। तो चलो इनका यूज कर कर हम लोग सारणी बनाते हैं, इसका यूज कर कर हम लोग सारणी बनाते हैं। थोड़ी तेजी से मैं काम करता हूँ। सारणी, ठीक, पहली सारणी यहाँ पे ये हो गया, ये हो गया, ये आपका x हो गया, ये y हो गया। जब हम लोग समीकरण एक का यूज करेंगे, x बराबर मैं जीरो रखता हूँ तो x बराबर अगर यहाँ जीरो रखते हो दो गुणे जीरो तो जीरो यानी y का मान हम लोग का माइनस दो आ जाएगा। क्लियर। और जब y बराबर मैं यहाँ पे जीरो रखता हूँ, ठीक है, अगर y का मान मैं यहाँ पे जीरो रखता हूँ तो y का मान यहाँ पे जीरो, तो हम लोग का बचा क्या, जीरो बराबर दो एक्स माइनस दो, तो उधर दो जाएगा तो आ, प्लस दो हो जाएगा, यानी टू एक्स बराबर दो, तो टू एक्स बराबर दो, आ, तो एक्स बराबर दो बटे दो यानी एक, तो यहाँ से एक हो जाएगा। आप लोग रख लेना, y यहाँ पे y बराबर जीरो रखोगे, जैसे y बराबर टू एक्स माइनस दो है ना, मैं हिंदी और इंग्लिश जैसे टू एक्स और दो बोल रहा हूँ, मैनेज कर लेना है, मेरी आदत पड़ी है। यहाँ y बराबर हम लोग जीरो रखते हैं तो ये टू एक्स माइनस टू, यहाँ टू इधर जाएगा तो यहाँ से टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टू इधर आया जीरो का तो प्लस दो हो गया था, तो एक्स बराबर दो बटे दो यानी एक आ जाएगा। क्लियर। तो ये हमने ये एक यहाँ पे लिख रखा है सिंपल। तो चलो इसको मैं कर लेता हूँ थोड़ा सा इरेज। अब देखो यहाँ पे पहली सारणी बन गई, दूसरी सारणी समीकरण दो का यूज कर कर बनाते हैं, यहीं पे मैं बना लेता हूँ यहाँ पे। अब देखो ये x ये y, क्लियर। अगर x बराबर यहाँ जीरो रखता हूँ तो x बराबर जीरो तो फोर जीरो, तो y का मान माइनस चार। अगर y बराबर यहाँ मैं जीरो रखता हूँ, y का मान मैंने जीरो रखा तो इधर फोर आएगा तो वो प्लस फोर आएगा, नहीं फोर एक्स बराबर फोर तो x बराबर फोर बाई फोर यानी वन, तो x का मान यहाँ पे वन आ जाएगा। आप लोग देख लेना, हल करोगे तो आ जाएगा। अब इसका यूज कर कर हम लोग क्या बना लेते हैं, आ, ग्राफ बना लेते हैं। पहला हम लोग का पहली समीकरण के अनुसार जो हमें निर्देशांक प्राप्त हुआ है जीरो माइनस दो, जीरो माइनस दो और एक जीरो, ठीक है। और दूसरी समीकरण के अनुसार हमें जीरो माइनस चार, जीरो माइनस चार और एक जीरो, एक जीरो, ठीक है। एक्स को आप हमेशा आगे लिखना है, ठीक है। जो एक्स है उसको हमेशा आपको आगे लिखना है, वाई को बाद में लिखना है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी सारी चीजें। अब चलो यहाँ पे हम लोग इसको हल करते हैं। क्योंकि यहाँ पे चार है मैक्सिमम तो चार से ज़्यादा नहीं होगा, तो इसलिए मैं चार यहाँ पे एक दो तीन चार इधर, एक दो तीन चार इधर, एक दो तीन चार इधर, एक दो तीन चार, चार बिंदु ले लेता हूँ। आप कितना भी बिंदु ले सकते हो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे चार है तो चार से ज़्यादा यूज नहीं होगा, इसलिए चार मैं ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ बोर्ड पे अटना भी तो चाहिए। अब चलो यहाँ थोड़ा इसको ऊपर ले लेता हूँ, एक मिनट, एक दो तीन चार, जिससे आपको दिखे। चलो अब हमें जीरो माइनस दो, एक्स जीरो वाई माइनस दो, ये हम लोग का वाई होता है, ऊपर प्लस होता है और नीचे हम लोग का क्या होता है, माइनस होता है। ये एक्स होता है, इधर प्लस होता है, इधर माइनस होता है। तो यहाँ पहला हम लोग का जीरो माइनस दो, ये कहाँ पड़ेगा, एक्स जीरो, एक्स जीरो, ठीक है, और वाई माइनस दो, वाई हम लोग का माइनस दो नीचे एक दो, यानी ये बिंदु हमें बोल रहा है, ये जीरो कमा माइनस दो, ये वाला बिंदु होगा, क्लियर। उसके बाद one zero, x one, one यहाँ पे एक्स और जीरो, तो यहाँ पे वाई जीरो ही रहेगा ही रहेगा। तो ये आपका हो गया क्या, वन कमा जीरो। अब देखो जीरो माइनस चार, जीरो माइनस चार यानी एक्स जीरो वाई माइनस चार, वाई माइनस चार यानी यहाँ पे वाई हम लोग का माइनस चार, यानी ये बिंदु आपका जीरो माइनस चार हो गया, क्योंकि यहाँ एक्स जीरो होगा, एक्स नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ नहीं होता है, इस दिशा में होता है, बढ़ता घटता है, क्योंकि यहाँ सीधे में है, यहाँ नीचे जाए या ऊपर जाए, एक्स हमेशा क्या रहेगा, वाई की डायरेक्शन में जीरो ही रहेगा। तो यहाँ जीरो और वाई यहाँ पे एक दो तीन चार, कैसा चार, नीचे माइनस चिन्ह होता है तो माइनस चार, क्लियर। और उसके बाद वन जीरो, वन जीरो तो वन जीरो तो भाई यही यही बिंदु हो गया, वन जीरो इसके लिए भी, ठीक। अब देखो पहला हम लोगों ने ऐसे पहले के लिए हमने मिला दिया और फिर हमने ये दूसरे के लिए हमने ये मिला दिया, क्योंकि वह वह भी बिंदु यहीं पे पड़ रहा था, इसका भी बिंदु एक यहाँ पे और इसका भी यहीं पे, क्लियर। तो यहीं पे हम लोग का टच हुआ, तो इस प्रकार यहाँ पे टच हुआ तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये संगत है, रेखाएं संगत हैं। और हल किस प्रकार का है भाई, एक बार ये कट कर रहा है तो एक हल आया और वो हल का आया क्या आया, एक जीरो, एक मतलब एक्स का मान कितना आया, एक आया और वाई का मान जीरो आया। और हमने नॉर्मल तरीके से हल कर कर भी एक्स और वाई का मान ज्ञात किया था। तो इस प्रकार ये हल हो जाएगा। अगर ग्राफी विधि से बोले तो आप नीचे आप लोग लिख सकते हो, अगर संगत वाली बात कहे तो आप लिख देना कि संगत हैं, जहां चूंकि दोनों रेखाएं बिंदु वन जीरो पे काट रही हैं, एक दूसरे को काट रही है, इसलिए एक्स का मान एक और वाई का मान जीरो होगा। ऐसे आप लोग लिख दोगे, काम खत्म, ग्राफी विधि से सॉल्व हो गया। तो ये था यार पूरा पूरा कॉन्सेप्ट इस प्रश्नावली का। इस प्रश्नावली का क्या, ये जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया पूरा दो चर वाली रैखिक समीकरण युग्म, मतलब पूरे चैप्टर में ये मतलब पूरे के पूरे ये कॉन्सेप्ट यूज होंगे और साथ ही इस पूरी की पूरी प्रश्नावली में ये कॉन्सेप्ट यूज होंगे। आप जाकर देखना, इस मतलब जो मैंने मेथड जो कॉन्सेप्ट बताया, जो मेथड बताया, इस मेथड के अलावा आपकी प्रश्नावली में अलग सवाल नहीं मिलेंगे, एक दो मिलेंगे तो वो मैं सॉल्व करा दूंगा। क्लियर? क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार, आ, हमने तीन उदाहरण भी कर लिया और पूरा पूरा कॉन्सेप्ट भी समझ लिया। चलो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको जो प्रश्नावली का सॉल्यूशन है उसके सॉल्यूशन के साथ मिलूंगा। आ, तब तक के लिए मैं चलता हूँ, वीडियो को एंड करता हूँ। बाकी बोलूँगा बस इतना यार कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में शेयर भी इस वीडियो को कर देना। क्लियर है? और साथ ही अभी साथ ही मैं यहाँ पे जो ये एप्लीकेशन आपको अभी स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ, ठीक है, ये आप एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लेना गूगल प्ले स्टोर से, जिसका नाम है यूपीएमएसपी स्टडी। जी हमें दोस्त, यूपीएमएसपी स्टडी आपको यहाँ ठीक से नहीं दिख रहा है ये, एक मिनट मैं ये शुरू से कर देता हूँ। यहाँ पे ये हमारी एप्लीकेशन है यूपीएमएसपी स्टडी, आप लोग देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, गूगल प्ले स्टोर से इसे आप डाउनलोड कर सकते हो। क्लियर है? चलो भाई साहब, चलो थैंक यू।